So hello and welcome. तो welcome to B to M and I hope आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, आवाज़ क्लियर आ रही है। तो एक बार मैं भी लाइव देख लेता हूँ, आवाज़ क्लियरली आई होप सुनाई दे रही हो। बस एक मिनट एंड मुझे पता चल जाएगा। तो बढ़िया। Good afternoon Asha ji, good afternoon. कैसे हैं आप, कैसे हैं सब कोई? तो environment क्लास है, तो आज आखिरी डेढ़ घंटे की क्लास है। कल और परसों हम तीन घंटे की मैराथन रखने वाले हैं। कल और परसों तीन घंटे की मैराथन रखेंगे। पर्पस होगा कि भाई ख़त्म हो जाए, बहुत लंबा अध्याय चल रहा है, अब वक्त आ गया इसे ख़त्म करने का। तो कल परसों कोशिश रहेगी ये ख़त्म हो जाए, तो इसे ख़त्म कर देंगे। तो नमस्कार श्वेता जी, नमस्कार। तो चलिए शुरू करते हैं। तो <clears throat> तो आप जैसा जानते हैं, unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपको मिलते हैं daily live classes, structured courses, live test and quizzes, और साथ ही साथ मिलता है इनका Unlimited Access. यानी एक बार देखा नहीं समझ आया, दोबारा देखिए, तिबारा देखिए, चौबारा देखिए, जितनी बार देखना है उतनी बार देखिए। इसके सिवा दोस्तों अगर आप देखें तो आप जल्दी से जाइए Unacademy learning app, play store या फिर ऐप स्टोर, दोनों में से कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारे जो दोस्त हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं, मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं, उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। मैंने UPSC सिविल सर्विस एग्जाम में इंटरव्यू दिया है, पांच बार मेंस दिए हैं। इसके सिवा मैंने थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को ऑफलाइन मोड पर अब तक मेंटर भी किया है। तो unacademy पर जब भी जाएं, यहाँ पर जाके मुझे फॉलो करें, तो मेरे जितने भी कोर्सेज होंगे ये सारे आपको अवेलेबल हो जाएंगे एंड आपको दिखने लगेंगे, जितने भी फ्री लाइव क्लासेस होंगे। तो आप जैसा देख सकते हैं unacademy में इंडिया के हंड्रेड से भी ज़्यादा टॉप एजुकेटर्स हैं, और ये टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बनाया गया UPSC CSE कैटेगरी में पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा कोर्स है। तो आपको ये सारे कोर्स UPSC CSE कैटेगरी में अवेलेबल हो जाएंगे अगर आप unacademy सब्सक्राइब कर लेते हो। अगर हम Subscription की कॉस्ट देखें तो प्लस और आइकनिक दो प्रकार की Subscription है। उसमें अगर हम प्लस Subscription के बारे में जानें तो उसकी कॉस्ट है एक साल की Subscription की फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, और अगर आप Subscription कोड KC10 यूज़ करें तो ये हो जाएगी टेन परसेंट ऑफ के बाद थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। वहीं अगर आप दो साल के लिए प्लस Subscription लें तो इसकी कॉस्ट है सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़ और KC10 कोड के बाद इंस्टेंट टेन परसेंट ऑफ मिलेगा और ये हो जाएगी fifty seven thousand six hundred rupees.
इसके सिवा दोस्तों अगर हम देखें आइकनिक Subscription की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ एडिशनल बेनिफिट्स मिल रहे हैं। नंबर वन, आपको एक पर्सनल कोच मिलने वाले हैं। इसके सिवा आप अगर देखें तो daily mains question answer practice होगी, यानी आपको हर रोज़ सवाल दिए जाएंगे और आपके जो आंसर्स हैं वो सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स इवैल्यूएट करेंगे और आपको फिर आंसर कैसे इंप्रूव करनी है, आंसर राइटिंग, वो स्किल आपकी निखरेगी। इसके सिवा एक स्टडी प्लानर मिलेगा और पर्सनलाइज फीडबैक भी मिलेगा। तो इसकी अगर कॉस्ट देखें, एक साल की है sixty four thousand rupees, K C one zero code use करने के बाद ये हो जाएगी fifty seven thousand six hundred rupees. दो साल की कॉस्ट है ninety nine thousand rupees, K C one zero code के बाद ये हो जाएगी eighty nine thousand one hundred rupees. तो दोस्तों आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात बता दूं, अगर आप के सी वन ज़ीरो यूज़ करेंगे तो नंबर वन आपको मिलेगी मेरी कमिटमेंट कि मैं हमेशा अवेलेबल रहता हूं, और मेरी जो गाइडेंस है वो pan subjects G S one, two, three, four, S A and geography optional, इन सब के लिए अवेलेबल रहने वाली है और मैं खुद हमेशा अवेलेबल रहने वाला हूँ। तो कैसे प्रीलिम्स को अप्रोच करना है, कैसे मेंस को करना है, इन सभी में आपको मेरे तरफ से पूरी सपोर्ट मिलती रहेगी। तो जब भी unacademy पर आएँ, इसीलिए कोड हमेशा के सी वन ज़ीरो यूज़ करें। तो आज कुछ जंगल जंगल खबर थोड़ी देर में स्टार्ट करते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। कल हमने काफ़ी चीज़ें कवर कर ली थी। अरे भैया <laughs> यूरेशियन ऑटर कहाँ गया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। तो जंगल जंगल खबर कल आज से हमें स्टार्ट करनी है वापस से, तो आइए स्टार्ट करते हैं। जंगल जंगल पता चला है, आइए। और हम्म तो प्रणाम सोनू, कैसे हैं आप? एंड आज थोड़ी सन्नाटा पसरा हुआ है, आज लगता है मैसेज थोड़ा लेट हो गया पहुंचने में। तो चलिए, तो पहला जानवर आज का जो हम देखने वाले हैं न्यूज़ में है, न्यूज़ में है, ये है Eurasian otter. Eurasian otter, otter अगर आप देखें <laughs> नहीं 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 श्वेता जी आराम से सुनिए सुनिए सुनिए, बढ़िया है। तो सुनिए सुनिए सुनिए, तो अगर आप देखें यूरेशियन ऑटर, तो ये अगर देखें तो एक सेमी एक्वेटिक मैमल है, यानी पानी वानी इलाकों में वेटलैंड्स के आसपास काफ़ी ज़्यादा दिखता है। तो इस प्रकार का जानवर इसे कहते हैं ऑटर। तो अगर आप देखें तो यूरेशियन ऑटर IUCN status जिसकी नियर थ्रेटेंड है, ये पहली बार, पहली बार आप अगर देखें तो चिल्का, चिल्का के पास देखने मिला है। तो first time brackish water lagoon Chilika Odisha में ये देखने मिला है। क्यूट, मुझे तो चूहा जैसा लग रहा है लेकिन बड़ा होता है।
ठीक है। तो अगर आप थ्रेट्स देखें तो जाहिर सी बात है पानी में रहेगा, तो जो पानी को थ्रेट है पोल्यूशन की है, इस बेचारे को पोचिंग की थ्रेट है, हैबिटेट लॉस की थ्रेट है, एक्सीडेंटल ट्रैपिंग की थ्रेट है, और रोड वगैरह में गाड़ी वाड़ी दबा सकते हैं। तो अगर आप देखें तो इंडिया में तीन प्रकार के ऑटर पाए जाते हैं। एक हो गया ये यूरेशियन ऑटर जो कि नियर थ्रेटेंड है, दूसरा है स्मूथ कोटेड ऑटर, ये वल्नरेबल है, तीसरा आप देखें तो वो है स्मॉल क्लॉड ऑटर, वो भी क्या है, वल्नरेबल है, वो भी वल्नरेबल है। तो ये तीन प्रकार के ऑटर इंडिया में पाए जाते हैं। हो सके तो आप IUCN स्टेटस याद रखिए। और दूसरा ये कहाँ पाए जाते हैं, कुछ सेमी एक्वेटिक मैमल हैं, तो वेटलैंड्स, नदी, इन सारे इलाकों में पाए जाएंगे। Next is red panda species. Red panda species ये क्यूट है। तो अगर आप रेड पांडा स्पीशीज देखें तो जंगल बुक में जो मोगली का दोस्त था उसके कंधे पे बैठा करता था, उसको कहते थे रेड पांडा। तो रेड पांडा स्पीशीज अगर आप देखें तो, तो अगर आप देखें तो रेड पांडा दो प्रकार के होते हैं, एक है चाइनीज, दूसरा है हिमालयन। तो हिमालयन रेड पांडा अगर आप देखें तो ये Nepal, Bhutan, northern India, Myanmar, Tibet या बेसिकली हिमालयन रीजन में, इन शॉर्ट कहना चाह रहे हैं भाई, हिमालयन रीजन वाले जगह पे जो पांडा है that is Himalayan red panda. फिर अगर आप देखें चाइनीज रेड पांडा अगर आप देखें तो यूनान और सिचुआन प्रोविंस ऑफ चाइना में पाया जाता है, चाइना में ही पाया जाता है। तो ये दो प्रकार के पांडा हैं, तो जिनके अलग-अलग रेड पांडा के दो प्रकार हैं, टू डिस्टिंक्ट स्पीशीज अब कर दिया गया है, अब तक एक ही स्पीशीज माना जाता था। तो, <clears throat> तो रिसेंटली जेनेटिक स्टडी के बाद ये बोला गया है। हार्दिक पांड्या का भाई। <laughs> तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो इसकी IUCN स्टेटस क्या है भाई, तो इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड है। तो इंडेंजर्ड IUCN स्टेटस है, ये याद रखिएगा। और क्या होगा प्रॉब्लम, एग्जॉटिक पेट्स, एक प्रॉब्लम है, इसको एग्जॉटिक पेट की तरह रखा जाता है चाइना में स्पेशली, लोग घर पे पालते हैं और मेहमानों को प्रदर्शन करते हैं, देखो मेरे पास क्या ज़ोरदार पेट है, इस प्रकार से। दूसरा इसका मीट और फर, मीट और फर, इसके लिए भी इस बेचारे को मारा जाता है। आज मैं करेक्ट टाइम पर हूँ शिवानी जी, बिल्कुल टाइम पर हैं आप, बस दो जानवर मिस किए हैं अब तक। तो अच्छा नहीं, आप तो थी तब से, आप तो थी तब से, ओके। तो अगर आप देखें वाइट जिराफ, दुनिया में इनकी संख्या तीन थी, इनमें से पोचर्स ने दो मार दिए, दो मार दिए, तो तीन थे, दो मार दिए, अब बस एक बचा है दुनिया में वाइट जिराफ। तो दो extremely rare white giraffe north eastern Kenya में मारे गए और दुनिया में अब बस एक वाइट जिराफ बचा है आखिरी। तो वाइट जिराफ देखें तो कोई सेपरेट स्पीशीज नहीं है, ये नॉर्मल जिराफ है। बस फर्क क्या है, ये वो जिराफ है जिसको ल्यूकिज्म हो गया है, यानी जिसकी मेलेनिन या स्किन की जो पिगमेंट होती है वो सारी पिगमेंट निकल गई है, तो इस वजह से वो बीमारी से सफ़ेद हो गया है। तो एक जेनेटिक कंडीशन है, जैसे इंसानों में भी हो जाती है वैसे ही जिराफ में भी हो गई है, तो इसीलिए इसको कहते हैं white giraffe. Like panther, panther बिल्कुल काला हो जाता है, वैसे ही वैसे वैसे वाइट टाइगर भी होता है, वाइट टाइगर, तो वाइट टाइगर भी कुछ अलग स्पीशीज थोड़े ही है, बेसिकली वो सेम वाला टाइगर है जिसमें आप देखोगे तो पिगमेंट्स नहीं डेवलप हुए, तो जेनेटिक कंडीशन है, तो इसलिए जिराफ वाइट हो गया है। हाँ, पैंथर में एक्सेस हो गया है, यस यस यस। तो जिराफ्स अगर आप देखें कहाँ रहते हैं, तो भाई सवाना ग्रासलैंड में रहते हैं। इसके सिवा आप अगर देखें तो इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, वल्नरेबल है, वल्नरेबल है। ठीक है, नेक्स्ट जानवर देखते हैं, long tailed macaque. Long tailed macaque, तो ये अगर आप देखो तो ये एक क्रैब ईटिंग मकाऊ है। क्या कट गया है? ओके ओके ओके, एक मिनट मुझे चेक करना है कहीं कनेक्शन तो नहीं उड़ गया। हाँ हाँ हाँ, and as expected connection, connection आ चुका है, आ चुका है। होपफुली कनेक्शन आ गई है, कनेक्शन आ गई है। स्टक स्टक स्टक, दो मिनट दीजिए। हम्म, तो आ गया है, आ गया, आ गया है। Now okay, now okay, I hope it's now okay. ठीक है, नाउ क्लियर। चलिए तो नेक्स्ट अगर हम देखें long tailed macaque, long tailed यानी लंबी पूंछ वाले, मकाऊ यानी बंदर, तो लंबी पूंछ वाले बंदर स्टक अभी भी। तो ये अगर आप देखो तो इन, ये अगर आप देखो तो these are crab eating macaque, crab eating macaque. नहीं, बढ़िया चल रहा है, कहाँ स्टक है, एकदम क्लियर है। हाँ, तो ये अगर आप देखें तो केकड़ा खाने वाले बंदर हैं, क्रैब ईटिंग मकाऊ हैं। और ये कहाँ पाए जाते हैं, तो आप देखोगे साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं। और यहाँ पर आप देखोगे तो फ्रेश वाटर में भी। सर कल वाईफाई करे हवा हवाई हैं, सर का वाईफाई करे हवा हवाई, अच्छा अच्छा, नहीं नहीं नहीं, हंड्रेड एम बी पी एस है, ऐसे थोड़ी। <laughs> तो अगर आप देखें ये फ्रेश वाटर हैबिटेट है, फ्रेश वाटर हैबिटेट में पाए जाने वाले बंदर हैं। ऑस्ट्रेलेशिया, इंडो मलयन रियाम में पाया जाता है, ग्रेट निकोबार में भी पाया जाता है। मतलब कि आप देखो तो अंडमान निकोबार आइलैंड्स देखोगे तो उसके आगे अगर आप देखो इस प्रकार से तो ये कहाँ पाए जाते हैं, तो आप देखोगे तो इस प्रकार से इतने रीजन्स में ये वाले प्रकार के बंदर, और इंडिया में देखो तो निकोबार रीजन में भी पाए जाते हैं। तो ये लीस्ट कंसर्न है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लॉन्ग टेल्ड मकाऊ पूछना बहुत मुश्किल होगा, <laughs> थोड़ा कॉस्टली वाईफाई है। <laughs> ठीक है, तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो नेक्स्ट है हिमालयन आइबेक्स। तो ये आइबेक्स क्या है बेसिकली भैया, कुछ अलग नहीं है, जंगली गोट है, जंगली गोट है। तो ये अगर आप देखें तो हिमालयन आइबेक्स, तो एक रिसेंट स्टडी हुई है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, वो प्रूव करती है कि हिमालयन आइबेक्स जो एक डिस-, वो साइबेरियन आइबेक्स से अलग है। अब इस आइबेक्स यानी इस प्रकार के पहाड़ वाले इलाकों में पाए जाने वाले जो गोट हैं, बकरी हैं, तो वो दो प्रकार के, एक है साइबेरियन, एक है हिमालयन। तो हिमालयन आइबेक्स कहाँ पाए जाते हैं आपको मालूम होना चाहिए, नाम में ही आंसर है, हिमालय में। हिमालय में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, इन सारे रीजन्स में पाए जाने वाले बेसिकली ट्रांस हिमालय, वेस्टर्न हिमालयाज और ट्रांस हिमालयाज में पाए जाते हुए आपको दिखेंगे। तो ये साइबेरियन आइबेक्स से अलग है। कहाँ पाए जाते हैं आपको अच्छे से याद होना चाहिए, पिन वैली। पिन वैली कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। दूसरा आप देखो तो कांजी, कांजी आप देखो तो कहाँ है? कांजली अगर देखो तो आप जम्मू एंड कश्मीर में है, जम्मू एंड कश्मीर में है। तो ये कांजी और पिन वैली, इन दो नेशनल पार्क्स में पाए जाते हैं। आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए, इतना याद रखिएगा। फिर अगर आप देखें तो साइबेरियन इबेक्स क्या है? ये एक जंगली गोट है। कहाँ पाया जाता है? मंगोलिया में, गोबी, अल्टाई माउंटेन्स वाले रीजन में, बेसिकली साइबेरिया के आसपास जो पहाड़ी इलाके हैं ये सब जगह पाए जाते हैं। आईयूसीएन स्टेटस क्या है? लीस्ट कंसर्न है, बस। ये न्यूज़ में है तो उस टाइम भी करा दिया था, तो जल्दी से इसको ख़त्म करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं है। कुछ कुछ नए जानवर हैं, कुछ कुछ हो गए होंगे, कुछ नए भी हैं। सब आइबेक्स हो गया था, कुछ कुछ नए भी आएंगे। फिर अगर आप देखें ग्रे सील है, तो ग्रे सील आप अगर देखोगे तो <clears throat> ये अगर आप देखोगे तो कहाँ पाए जाते हैं सबसे पहले, तो बाल्टिक सी में, एस्टोनिया के आसपास जो रीजन है, एस्टोनिया, लाटविया, वहाँ पर पाए जाते हैं। तो हुआ यूं है कि पहली बार इस नॉर्डिक कोस्टलाइन में, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड वाले रीजन में, वहाँ पर पहली बार आप देखोगे विंटर में बर्फ़ ज़्यादा जमी नहीं, तो इस वजह से ये ग्रे सील्स जो अपने बच्चों को इन आइसोलेटेड बर्फ़ में पालते हैं, इस वजह से ये बर्फ नहीं हुई तो इनके बच्चे पले नहीं, इस वजह से ये इजीली वुल्फ या फॉक्स का खाना बन गए। तो इस वजह से बड़ी प्रॉब्लम हो गई है ग्रे सील को। ये क्या है? IUCN status least concern. Next है ब्लू थ्रोटेड मकाऊ। ये बंदर वाला मकाऊ नहीं है, ये एम ए सी ए डब्ल्यू है। तो ये मकाऊ M A C A Q U E वाला मकाऊ नहीं है जो हमने अभी देखा बंदर के लिए। तो ये M A C A Q U E है, ये एम ए सी ए डब्ल्यू है। तो एम ए सी ए डब्ल्यू वाला मकाऊ क्या होता है? बड़ा सा तोता, बड़ा सा तोता होता है। तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो <coughs> इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और सबको लगता था ये दुनिया से खत्म हो चुका है 1992 तक, जब पहली 1992 में जाके देखे साउथ अमेरिका में वापस से दिखना शुरू हुआ। तो बस जान लीजिए ब्लू थ्रोटेड मकाऊ क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। नेक्स्ट है, yes yes yes, next is trap हो सकता है। अजय आप लेट हैं, थोड़े से लेट हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आप देखो साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज। हाँ मकाऊ तीन है, एक मकाऊ हो गया बंदर, एक मकाऊ आपने देखा तोता, तीसरा मकाऊ देखी तो चाइना में एक प्रोविंस है जो कि इन न्यूज है, है ना, हांगकांग के साथ। तो तीनों मकाऊ इन न्यूज हैं, तो आपको तीनों जानने हैं। तो नेक्स्ट अगर आप देखें तो साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज, तो साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज अगर आप देखो तो ये, तो अगर आप देखोगे तो इनका जो 90% डिस्ट्रीब्यूशन है वो प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर है, यानी wild life sanctuary, national park के बाहर 90% ऑफ साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज पाए जाते हैं। इनके अंदर सिर्फ 10% साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाएंगे? जहां साल का जंगल होगा। साल का जंगल कहाँ होगा? Eastern, specially eastern India, Bihar, Jharkhand, eastern UP, some parts of northern parts of Odisha, Chhattisgarh, इन सारे रीजन्स में आप देखोगे तो साल का जंगल होता है और उसी में मिल जाता है साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज। तो आईयूसीएन स्टेटस क्या है इसका? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। क्यों हंटिंग होती है इसकी? खाने की तरह इसे खाया जाता है, इसके सिवा इसका मास्क बनाया जाता है बड़ा बढ़िया, और इंटरनेशनल वाइल्ड लाइफ ट्रेड में एज अ पेट भी पाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट इज डुगोंग। डुगोंग अगर आप देखें तो वर्ल्ड डुगोंग डे 2020 28 मई को मनाई गई। क्या पर्पस था? सेव डुगोंग सेव लाइवलीहुड इसका थीम था। तो डुगोंग अगर आप देखो तो UPSC का आया हुआ सवाल है। तो ये देखो तो वर्ल्ड का ओनली हर्बीवोर मरीन मैमल है। ये बेचारा घास खाता है, सी ग्रास होता है पानी के बेड पे, सी ग्रास होता है जिसे ये खाता है, और कुछ बेचारा ज़्यादा खाता नहीं है। तो कोरल बेड्स के पास में अक्सर ये सी ग्रास पाए जाते हैं, तो इसीलिए डुगोंग भी देखोगे इंडिया में जहां जहां कोरल्स हैं उसी के आसपास आपको पाए हुए दिखेंगे। हम्म, sea grass, sea grass Shweta ji, sea grass अगर आप देखोगे तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ में कोरल के पास में उगता है, है ना, सी ग्रास। तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो कहाँ पाया जाता है? वार्म कोस्टल वाटर्स में। कहाँ से कहाँ तक? जितना भी ट्रॉपिकल रीजन है, गरम गरम समुद्र का पानी मिलेगा वहां पर आपको मस्त डुगोंग दिखेगा। ईस्ट अफ्रीका से लेके ऑस्ट्रेलिया तक, Red Sea, Indian Ocean, Pacific region. Basically warm coastal water क्यों? अभी मैंने कहा क्या खाता है? सी ग्रास खाता है। सी ग्रास कहाँ है? जहां कोरल रीफ्स हैं, तो इस वजह से वार्म कोस्टल वाटर है, वार्म कोस्टल वाटर है, क्योंकि कोरल रीफ्स कहाँ होते हैं? ट्रॉपिकल रीजन्स में, गर्म पानी वाले रीजन में, इसलिए ये भी वहीं पर दिखता है। तो इसके सिवा आप थ्रेड्स देखो तो समुद्र में तैरता है, लंबी दूरी भी चला जाता है, लेकिन इसी गर्म पानी के इलाकों में घूमता है। तो आईयूसीएन स्टेटस क्या है? वल्नरेबल है, वल्नरेबल है। इसी का नाम क्या है और? Sea cow, sea cow, IUCN status vulnerable. Next देखिए चारू मुसल, छर्रू मुसल, चारू मुसल, पता नहीं कौन सा मुसल है। तो मुसल क्या होता है? मोलस्क, बाईवाल्व। ये देख रहे हैं जो सीपी होती है समुद्र किनारे ऐसे खुलने वाली बंद होने वाली, तो ये वही चीज है, खुलती है बंद होती है जो, तो ये वही वाला बाईवाल्व है। तो है क्या ये चीज? ये इन्वेजिव स्पीशीज है, केरला के कोस्ट में बहुत तेजी से फैलने लग गया है, स्पेशली केरला के बैक वाटर्स में। क्यों भाई, कहां से आ गया इन्वेजिव स्पीशीज है? तो ये अगर देखो तो ओरिजिनली साउथ अमेरिका का, सेंट्रल अमेरिका का मोलस्क है। तो हमारे यहाँ कैसे आ गया? तो हमारे यहाँ हुआ यूं, जब शिप्स आते हैं तो शिप्स के साथ या तो बहुत बार क्या लग जाता है कि इनके शिप के नीचे हल पे चिपक के आ जाता है। हाँ, बॉडी सॉफ्ट होती है उसकी। जी ज्योति जी, बॉडी उसकी सॉफ्ट होती है, है ना, जैसा वेल का होता है कुछ वैसा ही, लेकिन मैमल है, वेल जैसा ही, ठीक है, वेल या डॉल्फिन जैसी ही बॉडी होती है। तो अगर देखें तो ये कैसे आया, तो ये मोलस्क आ गया साउथ अमेरिका से शिप के हल से। हल से मतलब क्या हुआ, ऐसे चिपक के उसके नीचे वाले हिस्से में चिपक के चल के आ गया। कहां से? साउथ अमेरिका से इंडिया। दूसरा तरीका कहा जा रहा है कैसे आया है, बेलास्ट वाटर के थ्रू आया है। बेलास्ट वाटर क्या होता है? बेलास्ट वाटर अगर आप देखें तो होता यूं है कि जो शिप होती है उसमें, उसमें जब भी कोई सामान लोड होता है, साथ साथ एक उसके अंदर एक टैंक होता है जिसमें समुद्र का पानी वो भरता भी है साथ साथ। तो होता यूं है कि अगर, <clears throat> अगर सामान लोडिंग हो रही है, सामान लोडिंग हो रही है, तो शिप क्या होगा, धीरे धीरे वजन से नीचे जाता जाएगा पानी में। तो उसी हिसाब से जैसे जैसे वजन आता जाता है शिप में, वैसे वैसे पानी क्या करते हैं, छोड़ते जाते हैं, छोड़ते जाते हैं, छोड़ते जाते हैं। तो फाइनली उसी वजन के प्रोपोर्शन में शिप अपने जगह पे स्टेबल रहती है। अदरवाइज क्या होगा, शिप ऊपर नीचे होती रहेगी। तो इसी को कहते हैं बेलास्ट वाटर। तो होता यूँ है कि शिप लंबी दूरी तक अपने साथ ये बेलास्ट वाटर कैरी करके चली जाती है। तो ऐसे ही जब बेलास्ट वाटर कैरी करती है तो उसी बेलास्ट वाटर में क्या हुआ, कहते हैं कि हो सकता है इस शिप, इस मोलस्क का लार्वा भी आ गया हो, और वो लार्वा जब यहां पर इंडिया पहुंची बेलास्ट वाटर साउथ अमेरिका का लेके, फिर जब यहां पर पानी रिलीज किया तो वो लार्वा के साथ इंडिया के पानी में छूटता गया, छूटता गया, छूटता गया, और ये धीरे धीरे केरला के बैक वाटर्स में तेजी से ग्रो करने लग गया है। क्यों प्रॉब्लम है? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे मोलस्क फिशरमैन हैं जो मोलस्क पालते हैं और इसको मारते हैं और इसको बेचते हैं। तो अब क्या होगा, अब होगा ये कि ये जो अपने डोमेस्टिक मोलस्क थे जिनको खाया जाता था, जिसको खाया जाता था, ये कहीं ना कहीं बहुत तेजी से, बहुत तेजी से इनको रिप्लेस करता जा रहा है, इनको रिप्लेस करता जा रहा है। तो ये थ्रेटन कर रहा है उनकी लाइवलीहुड को। तो दूसरा कारण ये भी दिया जा रहा है कि साइक्लोन ओखी के वजह से भी ये तेजी से बढ़ने लगे हैं। साइक्लोन ओखी के बाद से ऐसा रिपोर्ट किया गया इनकी मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आईयूसीएन स्टेटस एक बार देख लीजिएगा, बट लीस्ट कंसर्न ही होगा। अगर इवैल्यूएटेड होगा तो लीस्ट कंसर्न होगा। इनवेजिव स्पीशीज है, आतंक मचा रहा है, अगर आतंक मचाएगा तो लीस्ट कंसर्न ही होगा, अदरवाइज उसे बचाने की जरूरत होगी, है ना। अगर नियर थ्रेटेंड भी होता तो आतंक मचा रहा है तो मोस्ट लाइकली लीस्ट कंसर्न है। इतना आसानी से शिप में आ जाता है अमेजन से, तो साउथ अमेरिका से, तो जाहिर सी बात है लीस्ट कंसर्न ही होगा। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है अपना पिनंग, पिनांगा एंडोमैनेसिस। भैया पेड़ है ये, पाम, पाम का एक वैरायटी है, कुछ अलग अलग नहीं है, एक रेयर पाम है जो कि क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। कहाँ पाया जाता है? तो साउथ अंडमान आइलैंड में। वहां पर देखोगे तो माउंट हैरियट नेशनल पार्क है, इसी में पाया जाता है ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड पाम जिसका नाम है पाइनांगा अंडमानेंसिस। तो याद रखिएगा, अंडमानेंसिस आ गया तो क्या है वो, अंडमान के माउंट हैरियट नेशनल पार्क में पाया जाने वाला क्रिटिकली इंडेंजर्ड पाम है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड पाम है।
नेक्स्ट है एंथूरियम। एंथूरियम तो एंथूरियम देखें तो इस प्रकार का फ्लावरिंग प्लांट होता है, लोग घर पे भी लगाते हैं। तो अगर देखें तो नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन ने रिसेंटली कहा है कि एंथूरियम को बहुत तेजी से प्रमोट किया जाए, जगह जगह ग्रो करवाया जाए। क्यों? तो ऐसा पाया गया है ये जो डोमेस्टिक फ्लावरिंग प्लांट है ये एयर को अपने आसपास प्योरीफाई करता है। हार्मफुल एयर केमिकल्स जो होते हैं like formaldehyde, ammonia, toluene, xylene और पोलन से जैसे जितने भी एलर्जेंस होते हैं उनको रिमूव करता है। तो ये आप कह सकते हैं नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन द्वारा सर्टिफाइड है, तो आप इसको लगा सकते हैं। इसके सिवा सुंदर फूल तो इसमें होते ही हैं। नासा ने भी इसको एक एयर प्योरीफायर के लिस्ट में इसे इंक्लूड किया है। तो याद रखिएगा एंथूरियम, एंथूरियम, एंथूरियम क्या करता है? तो भाई हवा साफ करता है, anthurium for air pollution. Next देखिए तो बस जान लीजिए नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन है क्या। तो ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है under department of science and technology, जिसका काम क्या है? ग्रास रूट लेवल पे इनोवेशन प्रमोट करवाना। ग्रास रूट यानी बिल्कुल नीचे जमीनी हिस्से पे, जमीनी जगहों पर इनोवेशन प्रमोट करना। चलिए नेक्स्ट अगर हम देखें, नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये है कंजर्वेशन एफर्ट्स। बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, ये सब इंपॉर्टेंट है, जो जो कवर कराया है सब इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं है, आपको याद रखना है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए भाई तो क्या हो रहा है, तो अगर आप देखें तो यूएन अगर हम देखें तो मना रही है UN decade on ecosystem restoration. <clears throat> तो यूएन ने कहा है 2021 से 2030 तक मनाया जाएगा डिकेड ऑन इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। तो क्या किया जा रहा है? तो UN decade on ecosystem restoration अगर हम देखें तो क्या पर्पस है, नाम से ही पता चलता है, डिग्रेडेड डिस्ट्रॉयड इकोसिस्टम को रिस्टोर करना। और साथ ही साथ तो इनका कहना है अगर आप इकोसिस्टम को रिस्टोर करेंगे तो इकोसिस्टम सर्विसेज क्या हो जाएंगी, अच्छी हो जाएंगी, मजबूत हो जाएंगी। अगर इकोसिस्टम सर्विसेज अच्छी होंगी तो ही आप क्लाइमेट चेंज के वजह से आने वाले क्राइसिस को, फूड सिक्योरिटी को, वाटर सप्लाई और बायोडाइवर्सिटी लॉस को कहीं ना कहीं कंट्रोल कर पाएंगे। तो ये इसका नाम का मतलब है। तो बेसिकली आपको याद रहने वाला है, बस जान लीजिए 2021 से 2030 तक UN decade on ecosystem restoration है, जिसका एक पर्पस क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट भी लड़ना है। तो अगर हम देखें तो कुछ रीजनल एफर्ट्स को भी ये अपने अंदर इंक्लूड कर रही है। तो जान लीजिए अलग अलग रीजनल एफर्ट्स। तो पहला है इनिशिएटिव 20 क्रॉस 20, 20 क्रॉस 20 कहां पर है? लैटिन अमेरिका का है। क्या पर्पस है? 20 million hectare of degraded land, 20 million hectare of degraded land by 2020, इसलिए 20 इंटू 20 क्या करना है? इसको रिस्टोर करना है। तो 2020 तक 20 million hectare degraded land Latin America यानी साउथ अमेरिका के कंट्रीज रिस्टोर कर देंगे। ए एफ आर 100 अगेन क्या कहेगा? ये कहेगा तुम 20 करोगे, जाओ मैं तो 100 मिलियन हेक्टेयर करके दिखाऊंगा। तो ए एफ आर 100 कहता है कि हम 100 million hectare of degraded land restore कर देंगे बाई 2030। तो ये आपको जानना है। इंडिया ने भी कुछ कहा है कहीं पर? जल्दी से बताइए मुझे, इंडिया ने कहीं पर कहा है 26 मिलियन हेक्टेयर हम भी करेंगे? किसके अंदर इंडिया ने कहा है कि हम 26 million hectare of degraded land restore करेंगे? याद है? खा पी के भूल चुके हैं? खा पी के भूल कैसे जाते हैं? ज्ञान है पच जाता है क्या? हम्म, कहीं पर तो कहा था 26 मिलियन हेक्टेयर हम भी करके दिखाएंगे। मोदी जी ने भी कहा था वाह मोदी जी वाह, 5 मिलियन हेक्टेयर और करेंगे, बाई 2030 करेंगे। हाँ हाँ, एनडीसी कमिट है, एनडीसी नहीं है। पिछले साल क्या हुआ था? न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन कुछ हुआ था, याद है? इंडिया में आप देखो तो यूएनसीसीडी, <laughs> श्वेता जी भूल गई। मैं, मैंने पूछा कि भाई इंडिया ने भी कहीं कुछ ऐसा ही कहा है कि हम डिग्रेडेड लैंड की मात्रा 26 मिलियन हेक्टेयर से कम करेंगे, 26 मिलियन हेक्टेयर के डिग्रेडेड लैंड को हम रिस्टोर करेंगे बाई 2030। कॉप की मीटिंग में, कौन सी कॉप, किसकी कॉप में? तो यूएनसीसीडी की कॉप मीटिंग जो न्यू दिल्ली में हुई थी, बहुत बढ़िया। तो यस, तो वहां पे जो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन था उसमें इंडिया ने भी क्या कहा है, अपने टारगेट्स दिए हैं कि हाँ हम बॉन, कुछ बॉन चैलेंज के अंतर्गत, याद है इसी से मिलता जुलता क्या था, बॉन चैलेंज, दुनिया को चैलेंज दिया गया था। तो इंडिया ने भी कहा हाँ हम भी करेंगे, 26 मिलियन हेक्टेयर करेंगे। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो आपको याद भी करते रहना है, भूलिएगा मत, चीजें बार बार आगे पीछे याद करते रहिए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <coughs> नहीं नहीं, क्लाइमेट मीट नहीं था ये, यूएनसीसीडी था, UN convention to combat desertification था। तो इकोसिस्टम रिस्टोरेशन क्या होता है, आइए आगे देखते हैं। इकोसिस्टम रिस्टोरेशन क्या होता है, नाम से ही पता चलता है, इकोसिस्टम को रिस्टोर करना, मतलब जो इकोसिस्टम है, जो डिग्रेडेड है, डैमेज्ड है, डिस्ट्रॉयड है, उसको वापस इंप्रूव कर लेना। याद है, ऐसे कैसे भूली हूँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, याद रखिए, याद रखिए, याद रखिए, ठीक है। तो अगर आप देखें पर्पस क्या है रिस्टोरेशन एक्टिविटीज का, कि जो इकोसिस्टम है वापस मजबूत हो जाए और जो पहले जो डिस्टर्बेंस हुए थे पहले के कारण से अब दोबारा ना हो, कुछ काम का नहीं, कुछ काम का नहीं। फिर अगर आप देखें तो पर कैसे आप इकोसिस्टम रिस्टोरेशन कर सकते हो, तो ये जान लो, वेजिटेशन लगा दोगे, एफॉरेस्टेशन, नेटिव ट्रीज लगाना भाई भगवान के लिए, अगर पेड़ ही लगाने हैं तो विदेशी पेड़ ना लगा देना, यूकेलिप्टस ना लगा दो कि वो एलिलोपैथी कर दे और आपके बाकी पेड़ पौधे को मार दे। इन्वेजिव स्पीशीज को साफ करो। साथ ही साथ आप देखो तो जो पेरेनियल एग्रीकल्चर है उसको भी देखो तो एग्रो फॉरेस्ट्री फॉलो, फॉलो करो, और रीजनरेटिव एग्रीकल्चर यानी कुछ पेरेनियल एग्रीकल्चर। यूजुअली क्या हो रहा है, अगर एग्रीकल्चर भी कर रहे हो तो कुछ फॉरेस्ट्री टाइप का वैसा वाला फॉलो करो जिसमें साल भर कुछ हो रहा हो, तो वैसा कुछ कहना चाह रहा है। तो अगर आप देखें इकोसिस्टम रिस्टोरेशन में ही एक इंटरनेशनल डिकेड है, तो क्या-क्या इंटरनेशनल डिकेड है तो जान लीजिए। 2020 में बहुत सारे इंटरनेशनल डिकेड खत्म हो रहे हैं। कौन-कौन से इंटरनेशनल डिकेड खत्म हो रहे हैं? तो 2020 में एक बायोडाइवर्सिटी का डिकेड था, वो खत्म हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर आप देखें तो रोड सेफ्टी का डिकेड था, वो भी खत्म हो रहा है। तीसरा डिकेड अगर हम देखें, तीसरा डिकेड अगर हम देखें तो <clears throat> UN decade for deserts and fight against desertification, तो वो भी आप देखो तो खत्म हो रहा है। तो ये सारे डेजर्ट्स पे खत्म हो रहे हैं, तो मेंस पर इनमें सवाल आना बनता है कि क्या बायोडाइवर्सिटी को लेके हमने अचीव किया है, रोड सेफ्टी को लेके क्या अचीव किया है, डेजर्ट्स को लेके डेजर्टिफिकेशन को एड्रेस करने के लिए हमने अब तक क्या किया है। नेक्स्ट अगर देखें तो ईयर 2020 को कहा गया है, ये है super year for biodiversity, super year for biodiversity. तो क्यों भाई? तो हुआ यूँ कि जो आइची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स थे वो अगर आप देखोगे 2010 में 2020 में वो खत्म होने थे, वो खत्म होने थे। तो अगर हम देखें तो 2011 से 2020 तक यूएन डिकेड ऑन बायोडाइवर्सिटी थी, जिसमें आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स हमने अटेन करने थे, अचीव करने थे, और इस पर हम डिटेल में चर्चा कर चुके हैं। अगर आप देखें तो 2021 ऑनवर्ड्स एक नया UN decade of ocean science for sustainable development start हो रहा है, और दूसरा है UN decade on ecosystem restoration. तो 2020 में आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट वाला टारगेट भी खत्म हुआ, और दो नया चीज जो अचीव होना है वो है sustainable development, UN decade of ocean science for sustainable development and UN decade on ecosystem restoration. सवाल बनेगा, हो सकता है कुछ ऐसा सवाल बने, 2021 to 2030 marks the UN decade of which of the following। तो ये एक सवाल हो सकता है, तो इस तरीके से आप याद रखिएगा। तो 1 ओनली, 1 एंड 2, 1 2 3, इस प्रकार से सवाल बन सकता है, तो आपको याद रखना अच्छा रहेगा कि 2021 टू 2030 कौन-कौन से यूएन डिकेड हो रहे हैं। तो याद रखिएगा, एक ओशन से रिलेटेड है, एक इकोसिस्टम रिस्टोरेशन से रिलेटेड है। तो अगर आप देखें तो strategic plan for biodiversity 2011 to 2020 यानी आईची, यानी आईची अगर आप देखो तो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के अंदर इसको डिक्लेयर किया गया था। कॉप 10 जो कि नगोया में हुआ था उसके अंदर ये सारे टारगेट्स अचीव करने थे। तो अगर आप स्ट्रेटेजिक प्लान में देखोगे तो आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट के 2020 में खत्म होनी थी, इसीलिए इसके 20 टारगेट थे। ये टारगेट 5 प्रकार के गोल्स में बांट दिए गए थे और उसके अंदर देश दुनिया को ये टारगेट्स बायोडाइवर्सिटी को लेके अचीव करने थे, तो जिसमें हमने ऑलरेडी चर्चा की है। इसके सिवा आप देखें, इसके सिवा आप देखें तो, अ, अभी हाल फिलहाल में कुछ खास अगर हुआ है तो न्यूज़ में एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Yes, Nagoya was in Japan, तो आईची भी अगर आप देखो तो वैसे ही जापान के उसमें हुआ था। यस, तो आपको ये याद रखिएगा, बायोडाइवर्सिटी संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम, तो ये अगर आप देखोगे तो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी एनबीए, कोई बताएगा एनबीए स्टैट्यूटरी बॉडी है कि नहीं, और अगर स्टैट्यूटरी है तो कौन से एक्ट के अंदर बनी है, कौन से एक्ट के अंदर नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी बनाई गई है?
Yes yes yes, Indian Thar desert is turning green, मैंने भी पढ़ा है इंडियन एक्सप्रेस में ये। तो वही कारण है लोकस अटैक्स को भी लेके, तो काफी ज्यादा उनको खाना वगैरह मिल जा रहा है। तो यस, मैंने भी ये पढ़ा है, एक एफॉरेस्टेशन प्रोग्राम चल रहा है थार रीजन में, तो वो भी ग्रीन कर रहा है, उस वजह से भी वो ग्रीन हो रही है। तो अगर आप देखें Shweta Singh, wild life protection act 1972, फंस गई आप ट्रैप में। मैं सोच रहा था आप सब इसी ट्रैप में फंसेंगे। तो सीबीडी को इंप्लीमेंट करने के लिए हमने एक लॉ बनाया था, CBD convention on biological diversity को इंप्लीमेंट करने के लिए एक बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट है, याद है biodiversity act, biodiversity act, biological diversity act. तो उसके अंदर नहीं श्वेता जी, उसके अंदर अगर आप देखोगे तो बायोडाइवर्सिटी एक्ट के अंदर एक नेशनल लेवल पे नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है, स्टेट लेवल पे स्टेट बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है, फिर देखो तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट कमेटी है। तो इस प्रकार की थ्री टीयर बॉडी बनाई गई है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट के अंदर। याद आया? किया है हमने जब सारे के सारे नेशनल लेजिस्लेशंस किए थे उस टाइम पे। यस, बीडीए 2002, biological diversity act 2002, yes yes yes. तो उसके अंदर आप देखो तो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी बनाई गई है। तो इसमें अगर आप देखो तो बायोडाइवर्सिटी संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम भी हमने लॉन्च किया है। क्या पर्पस है इसका? तो जितने भी पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं उनको सपोर्ट मिले, उनको इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज ये प्रोवाइड कर रही है। तो एनबीए प्रोवाइड कर रही है। <clears throat> ठीक है, ओके ओके ओके, नहीं याद आया 1992 क्यों भाई, 1992 क्यों? ठीक है ठीक है, देखिएगा वापस देखिएगा, हमने कवर किया था जब स्टैटिक वाला पार्ट हम कवर किए थे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, तो इसके सिवा 2002, 2002, 2002, यस। तो नेक्स्ट अगर आप देखें, नेक्स्ट अगर आप देखें तो world wild life fund WWF, yes, कोई बात नहीं, ये नेचुरल है, नेचुरल है, नेचुरल है। टू बी फ्रैंक, मुझे भी ये सारी चीज़ें जब जब मैं एग्जाम देता था तो एग्जाम के पहले ही मैं रट पाता था तो मुझे याद रहती है, एक बार देखूँगा नहीं तो मुझे याद नहीं रहती थी। अब जब पढ़ाने लगा धीरे धीरे तो याद हो गई, इतनी बार बोलते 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 मुझे याद हो गया है। अदरवाइज ये सारी चीज़ें बार बार देखने पे कुछ दिन के लिए रहती है, फिर निकल जाएगी, फिर कुछ दिन रहेगी, फिर निकल जाएगी। तो बहुत नेचुरल है, बहुत नेचुरल है।
तो मुझे भी ये अब बोलते बोलते याद हुई हैं। अगर वो अब मैं इसलिए इतना ज़्यादा बोल पा रहा हूँ क्योंकि अब मेरा कंसंट्रेशन कुछ लिमिटेड सब्जेक्ट्स में चला गया है, बट एज अ स्टूडेंट हमको सब मैनेज करना पड़ता है। पॉलिटी भी पढ़ना है, मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ना है, आर्ट एंड कल्चर भी पढ़ना है, तो इतने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, तो ऑब्वियसली आप मेरी तरह एक ही चीज़ बार बार नहीं बोल सकते। तो आपको क्या करना होगा, आपको रिवाइज करना होगा, है ना। एग्जाम के ठीक पहले रिवाइज कीजिए, रिवाइज कीजिए। जी आशा जी, लेकिन उसको इंप्लीमेंट करते करते हमें दस साल लग गए। सीबीडी 1992 में आया आ, अपने रियो कॉन्फ्रेंस के अंदर, उसके बाद उसे इंप्लीमेंट करते करते दो दस साल के बाद हमने नगोया प्रोटोकॉल, क्योंकि वो नगोया प्रोटोकॉल आया है उसके बाद जाके उसे इंप्लीमेंट करना स्टार्ट किया है, ठीक है। तो अगर आप देखें तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ अगर हम देखें तो इसकी मॉडल कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज भी एक हुई है। <clears throat> ठीक है, ठीक है, ठीक है। कैसे लेके जाओगे? ठीक है, चीट लेके जाना पड़ेगा। <laughs> ओके ओके। तो अगर आप देखें तो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड देखें तो उसने इंडिया वाला जो विंग है एक मॉडल कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी पार्टीज, तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती है तो एक मॉडल कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज बच्चों के लिए करवा दिया, सो that वो भी आए, आके चर्चा करें, अवेयरनेस कैंपेन है, आपको याद नहीं रखना। तो सीबीडी के बारे में आइए थोड़ा जान लीजिए। तो जैसा आप देखें तो आपने अगर कह ही दिया है तो सीबीडी के बारे में देखें तो इंटरनेशनल मल्टीलैटरल ट्रिटी है, 1992 में साइन हुई है रियो अर्थ समिट के अंदर। तो इसका पर्पस क्या था कि भाई बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कंजर्व किया जाए, जितने भी कंपोनेंट्स हैं बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के उनको बचाया जाए, उनको सस्टेनेबली यूटिलाइज हो। और तीसरा जो बेनिफिट्स होती हैं, अगर मैंने तुलसी बचाई है, जो मैं एग्जांपल देता था, अगर मेरे पुश्तों ने ये तुलसी बचाई है, ये तुलसी का प्लांट जिससे तुम कोरोना की बीमारी के लिए दवाई बना देते हो, तो ये जो इसकी जो दवाई बनेगी, जो पैसे मिलेंगे वो मेरे साथ शेयर होने चाहिए, मेरे कम्युनिटी के साथ शेयर होने चाहिए। तो इस प्रिंसिपल को क्या कहेंगे? Fair and equitable sharing, fair and equitable sharing. तो ये तीनों प्रिंसिपल इसके मेन प्रिंसिपल्स हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो अगर देखें सीबीडी के अंतर्गत, सीबीडी के अंदर कुछ एग्रीमेंट्स हुए हैं, कुछ एग्रीमेंट्स हुए हैं। <clears throat> तो, तो अगर आप देखोगे <laughs> यूट्यूब पे ट्रिक देखूँ, ठीक है ठीक है ठीक है। तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो सीबीडी के अंदर अगर हम देखें तो सबसे पहले है नगोया प्रोटोकॉल। नगोया प्रोटोकॉल, तो इसका पर्पस यही है, एक्सेस एंड बेनिफिट शेयरिंग। क्या मतलब? मतलब सिंपल है कि आप जाओ जेनेटिक रिसोर्सेज, यानी कि अगर मैंने वो तुलसी बचाया है तो इससे तुम दवाई बनाओगे तो जो पैसे बनाओगे वो, वो अगर आप देखोगे तो अरे वो मजाक कर रही हैं, चलिए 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 <laughs> अच्छा ठीक है ठीक है। <laughs> देखिए आप चिट किस पे बना के जाएंगी, थोड़ी ना किसी को नहीं मालूम होता है, वही सवाल थोड़े ही आता है, वो सवाल कभी नहीं आता है। तो UPSC के एग्जाम की यही खासियत है, टू बी फ्रैंक। आजकल तो फिर भी थोड़ा स्ट्रिक्ट हो गया है चेकिंग वगैरह, लास्ट के कुछ अटेम्प्ट में जब मैंने दिए, स्टार्टिंग में तो बिल्कुल चिल होता था, कोई देखने ही वाला नहीं होता था। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर को भी मालूम है क्या लेके जाओगे भाई, इतना बड़ा सिलेबस है, क्या क्या ले जाओगे, अगर तुम्हें ले जाना क्या क्या ले जाओगे, हाथ में क्या क्या लिख लोगे, चिट में क्या क्या लिख लोगे, ठीक है। हाँ मुझे मालूम है मजाक चल रहा है इसीलिए। तो अगर आप देखें तो इसी में नगोया प्रोटोकॉल है on access and benefit sharing. Purpose क्या है कि जो बेनिफिट्स निकल रहे हैं वो सब के साथ शेयर किए जाएं। याद है आप लोगों को ये नगोया प्रोटोकॉल सबको याद है? तुलसी का एग्जाम्पल मैं देता था कोरोना के साथ लिंक करके, याद है या भूल चुके हैं? मैं फिर से दूंगा नहीं तो। याद है कार्टाजेना प्रोटोकॉल, नगोया प्रोटोकॉल? किशोर भाई कहाँ थे? <laughs> मैं बढ़िया हूं, आप बताएं। तो ये याद है कि नहीं याद है? नगोया क्या था, कार्टाजेना क्या था? <clears throat> माइक्रोफोन, अच्छा शिवानी जी कुछ इशारा कर रही हैं, ठीक है ठीक है, तो चलिए चलिए ठीक है। तो मैं इसमें ज़्यादा टाइम नहीं ड्वेल करने वाला। तो नगोया प्रोटोकॉल सिंपल है, एक्सेस एंड बेनिफिट शेयरिंग पे है। कार्टाजेना प्रोटोकॉल का पर्पस है बायोसेफ्टी, यानी living modified organisms. Living modified organisms, अगर मैंने कोई बायोटेक्नोलॉजी को यूज करके मान लो मैं, मैंने जीएम क्रॉप्स को, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को ही बनाया है, मान लो बीटी ब्रिंजल है, तो अगर बीटी ब्रिंजल यूएस में यूज हो रहा है, इंडिया में यूज करना है, तो एज एन इंडियन इंडिया में वो अमेरिका से, अमेरिका की कंपनी के ब्रिंजल को अगर मुझे लेके आना है तो मुझे पहले से मालूम होना चाहिए ये बीटी ब्रिंजल क्या क्या इस पर रिसर्च हुआ है, नंबर वन। नंबर टू, इसको कैसे सेफली मैनेज करना है, हैंडल करना है, सो that ये बाकी जगह कुछ प्रॉब्लम एडवर्स इफेक्ट ना करे। तो दैट वाज कार्टाजेना प्रोटोकॉल। उसी को इंप्लीमेंट करने के लिए, कार्टाजेना प्रोटोकॉल को ही इंप्लीमेंट करने के लिए है नगोया कुआलालंपुर सप्लीमेंट्री प्रोटोकॉल। तो उसके तहत आप देखोगे तो इंटरनेशनल रूल्स बन जाते हैं कि कैसे लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स को लेके अगर कोई लायबिलिटी हो, लायबिलिटी मतलब लायबिलिटी मतलब मान लो मैं बीटी ब्रिंजल यूएस से इंडिया ले आया और इसने कुछ ऐसा कांड किया इंडिया में कि इंडिया से ब्रिंजल से लेके कॉटन सारे के सारे क्या हो गए, खत्म हो गए। ब्रिंजल भी खत्म हो गया, कॉटन भी खत्म हो गया, कुछ ऐसा इसने कांड कर दिया। तो अब मैं किसी को तो रिस्पॉन्सिबल कर ठहराऊँगा ना इसके लिए, तो मैं किसको रिस्पॉन्सिबल ठहराऊँगा? वो कंट्री जो सोर्स था जहाँ से लेके आया, तो उसी को लेके लायबिलिटी मैनेजमेंट को लेके कौन सा प्रोटोकॉल है? नगोया कुआलालंपुर प्रोटोकॉल। तो कैसे लायबिलिटी उसे कैसे रिड्रेस करना है, <laughs> ठीक है, ठीक है, तो बस आपको यही तीन चीजें जाननी है। नेक्स्ट है eco sensitive zone. Eco sensitive zone, तो सबसे पहला सवाल, इको सेंसिटिव जोन स्टैट्यूटरी है या नहीं है? तो सुनिए सुनिए सुनिए, तो इको सेंसिटिव जोन अगर हम देखें तो अभी रिसेंटली न्यूज में है, एमओईएफसीसी ने नेशनल चंबल सेंचुरी के आसपास मध्य प्रदेश में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है। तो इको सेंसिटिव जोन्स अगर हम देखें तो जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नेशनल पार्क हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, तो इनके आसपास के ठिकानों पे आप देखोगे तो क्या बनता है, आप चाहो तो इको सेंसिटिव जोन यहां पर घोषित कर सकते हो इनके आसपास के इलाकों को। तो ये अगर आप देखोगे तो कैसे डिक्लेयर होता है, तो बड़ा सिंपल तरीका है, एक नोटिफिकेशन निकाल दो। किसके अंदर निकालोगे? एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर, ईपीए। याद रखिएगा, national park, wild life sanctuary और जितना कंजर्वेशन रिजर्व, कम्युनिटी रिजर्व, ये सब किसके अंदर आता है? ये सब <clears throat> ये सब कौन से एक्ट के अंदर है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है। लेकिन इको सेंसिटिव जोन किसके अंदर है? एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है। तो ये एक ट्रैप है, इसको याद रखिएगा, आपके दिमाग में इन्फोर्स करवाया जा सकता है। स्टेटमेंट वन होगा, national park and eco sensitive zones both are related, both are kind of protected areas for protection of biodiversity. तो स्टेटमेंट वन तो ट्रू हो गया। स्टेटमेंट टू हो गया, national park and wildlife sanctuary are notified under wild life protection act, तो वो स्टेटमेंट भी ट्रू हो गया। फिर आएगा स्टेटमेंट थ्री। स्टेटमेंट थ्री आएगा कि eco sensitive zones which are declared around protected areas are also notified under Wildlife Protection Act.
तो अब तक आपके दिमाग में चीजें इन्फोर्स हो चुकी हैं कि जरा भी कुछ कंफ्यूजन, कि जरा भी अगर कुछ कंफ्यूजन होगा तो आपको लगेगा हाँ भाई इको सेंसिटिव जोन भी जरूर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर डिक्लेयर होता होगा, लेकिन ये क्या है, ये गलत है। तो इस प्रकार से एग्जामिनर आपके दिमाग के साथ खेलेगा ही खेलेगा, इस प्रकार के सवाल बनेंगे तो। तो याद रखिएगा, दिमाग के साथ ना खेलना दें, ना खेलने दें, है ना। तो एक बहुत फेमस बॉलीवुड एक्ट्रेस आजकल चल रही है, दिमाग के साथ किसी के खेल गई थी वो, तो वैसे <laughs> आपके दिमाग के साथ कोई ना खेले तो वैसा ना हो कुछ, ठीक है। तो eco sensitive zones environment protection act 1986 के अंदर बनता है। तो अगर आप देखें एमओईएफसीसी ने क्या किया है, कुछ गाइडलाइंस दिए हैं कि इको सेंसिटिव जोन्स को कैसे डिक्लेयर किया जाता है around national park and wild life sanctuary. तो इसमें अगर आप देखोगे तो उसी गाइडलाइंस में दिया गया है क्या एक्टिविटीज अलाउड हैं और क्या अलाउड नहीं है। वाईफाई बंद है किशोर, बारिश बहुत हो रही है लगता है आपके यहाँ भी, तो, <clears throat> तो, तो ठीक है, ठीक है। तो अगर देखें तो आपको जानना है कुछ एक्टिविटीज प्रोहिबिटेड होते हैं, कुछ एक्टिविटीज रेस्ट्रिक्टेड होते हैं, कुछ एक्टिविटीज परमिसिबल हैं इको सेंसिटिव जोन में। प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज क्या है? गंदी activities, mining, polluting industries, hydro electric projects आप कर ही नहीं सकते। ये सारे एक्टिविटीज आप इको सेंसिटिव जोन में नहीं कर सकते। फिर कुछ एक्टिविटीज रेस्ट्रिक्टेड हैं यानी रेगुलेटेड हैं, करो मगर प्यार से करो। लाइक पेड़ काटना है, हाँ अगर कुछ होगा चलो पेड़ बूढ़ा हो गया है काट दो। होटल बनाना है, रिजॉर्ट बनाना है, ठीक है ध्यान से बनाओ, ध्यान से बनाओ। कुछ अगर एग्रीकल्चर सिस्टम लानी है, कुछ डेवलप करवानी है, हल्का चेंज करना है तो कर सकते हो। एग्जॉटिक स्पीशीज लानी है तो कर लो, लेकिन ध्यान से करो। तो नेक्स्ट होता है तीसरा प्रकार का एक्टिविटी परमिसिबल। परमिसिबल तो वो क्या है? अलाउड है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग करनी है, बिल्कुल करो। ऑर्गेनिक फार्मिंग करनी है, बिल्कुल करो। एग्रीकल्चर जैसा आज तक पुश्तों से करते आए हो करते रहो, चेंज करना मुश्किल है। तो याद रखिएगा इकोसिस्टम जोन्स जो होते हैं वो ओनरशिप राइट्स को नहीं बदलते, लेकिन लैंड यूज में कुछ चेंज को लेके थोड़े पर्टिकुलर होते हैं। लैंड यूज चेंज अलाउ आसानी से नहीं करते। यानी कि आप अगर देखो, मैं आज तक इको सेंसिटिव जोन में मान लो मैं गेहूँ उगाता हूँ, अचानक से मेरा दिमाग घूमे और मैं क्या करूँ कि कहूँ कि ना गेहूँ वेहूं से पैसे नहीं मिल रहे, मुझे क्या करना है कि भाई मैं एग्रीकल्चर सिस्टम को पूरे तरीके से बदल दूँगा। मुझे किसी ने कहा यहाँ तुम चंदन की लकड़ी लगाना शुरू कर दो, तो मैंने चंदन की लकड़ी लगाना शुरू कर दिया। तो इस प्रकार से मैंने कुछ चेंजेस किए। तो ये क्या है, लैंड यूज चेंज बहुत ज्यादा किया within the agriculture, within the agriculture, तो वो थोड़ा अलाउड कम होता है, वो थोड़ा अलाउड कम होता है, तो इसलिए वो रिस्ट्रिक्टेड है, रिस्ट्रिक्टेड है। तो इको सेंसिटिव जोन की बात हो तो आपको मालूम होना चाहिए किस बेसिस पे आप डिक्लेयर करोगे। तो कोई प्रोटेक्टेड एरिया ऑलरेडी है तो उस पे बेसिस, वो इंफॉर्मेशन का एक बेसिस होगा, कोई national park, wild life sanctuary. दूसरा जो चीज आप कंसिडर करोगे, इको सेंसिटिव जोन का कितना बड़ा एरिया होना है, ये एक पैरामीटर होगा जिसके बेसिस पर आप इको सेंसिटिव जोन को डिक्लेयर करोगे। तीसरा हो सकता है कितनी बायोडाइवर्सिटी यहाँ अवेलेबल है और कितने विलेजेस हैं, तो ये हमारे काम का खास नहीं है। क्या काम का है, आपको जानना है कि ये जो गाइडलाइंस है उसके अंतर्गत अगर इको सेंसिटिव जोन प्रपोज करना है तो कैसे होता है। तो सबसे पहले स्टेट प्रपोज करेगी इन सारे पैरामीटर्स के अंतर्गत। कॉमन सेंस है, क्या पे नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इको सेंसिटिव जोन का क्या एरिया है, कौन सी बायोडाइवर्सिटी है, तो स्टेट्स इसके बेसिस पर सबसे पहले कंसिडर करेगी। उसके बाद ये अपना plan ministry of environment forest climate change को दे देगी और फिर वहां से जाके फाइनली नोटिफिकेशन में आ जाएगा और प्रोसेस होके इको सेंसिटिव जोन घोषित हो जाएगा। तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो इको सेंसिटिव जोन्स की ही बात हो तो वेस्टर्न घाट्स में अगर हम देखें तो <clears throat> ये रिसेंटली न्यूज में है। तो वेस्टर्न घाट्स अगर हम देखें तो जो छह स्टेट्स हैं वेस्टर्न घाट्स वाले, कौन-कौन से स्टेट हैं वेस्टर्न घाट्स वाले, जल्दी से कमेंट में बताइए मुझे। ऑलरेडी UPSC ने पूछा है, प्रीलिम्स में ही आया था। गुजरात, फिर देखो यहाँ महाराष्ट्र, फिर देखो यहाँ गोवा, फिर देखो आप कर्नाटका, फिर आप देखो केरला, फिर देखो आप तमिलनाडु। तो ये छह स्टेट है ना, यही छह स्टेट हैं। तो ये छह स्टेट आप देखो तो इन छह स्टेट्स में वेस्टर्न घाट्स पड़ती है। तो आपको याद रखना है गुजरात में भी है, डैंग्स वाले एरिया में। तो अगर आप देखें तो गुजरात से लेके तमिलनाडु तक ये जो स्टेट्स हैं, तो यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट्स हैं, तो सेंटर ने, सेंटर को इन लोगों ने कहा है जल्दी से इको सेंसिटिव एरियाज इनके आसपास बता दो, नोटिफाई करो कौन सा इको सेंसिटिव एरिया है वेस्टर्न घाट में। तो इससे पहले एक बार अटेम्प्ट किया गया था इको सेंसिटिव जोन वेस्टर्न घाट में आइडेंटिफाई करने का। तो सबसे पहले आए थे माधव गाडगिल। तो माधव गाडगिल के अंदर एक कमीशन बनी थी और 2010 में उन्होंने कहा था कि 64% ऑफ वेस्टर्न घाट्स क्या होने चाहिए, इको सेंसिटिव एरिया होने चाहिए।
बहुत चर्चा, बहुत हल्ला हुई, ये सारे स्टेट बोले सारी माइनिंग हमारी तो इसी इलाके में होती है, अगर आप इन सब को इको सेंसिटिव एरिया घोषित कर दोगे तो भैया हमारे यहाँ फिर माइनिंग कैसे होगी, हमारे यहाँ इतने सारे प्लांटेशंस हैं, ये सारे प्लांटेशन का क्या होगा। तो उसके बाद सेंटर ने कहा अच्छा अच्छा घबराओ मत, और एक कमेटी बनेगी, वो आई कस्तूरी रंगन। कस्तूरी रंगन कमेटी बोली अच्छा 64% तो साहब ने ज्यादा बोल दिया, चलो 37% पे मान जाओ, तो 37% इको सेंसिटिव एरिया होगी। ये किसने कह दिया? कस्तूरी रंगन कमेटी। उसके बाद आप देखो तो केरला के खुद के चीफ मिनिस्टर थे केरला, उन्होंने एक अपनी कमेटी बनवा ली, वुमेन चंडी करके हैं, सेंटर का नहीं है वो, तो उन्होंने भी कुछ कुछ कह दिया है, वो काम का नहीं है, चंडी रिपोर्ट। <laughs> तो अगर आप देखें, अगर आप देखें तो ये दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा कह दिए हैं, स्टेट्स इससे संतुष्ट नहीं है। तो 2018 में अगर आप देखो तो सेंटर ने एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन दिया जिसके तहत आप देखें तो करीबन छप्पन हजार square kilometre eco sensitive area होने वाला है। नहीं नहीं, कस्तूरी रंगन यहाँ भी हैं, वो यहाँ भी हैं, वो कस्तूरी रंगन बहुत फेमस आदमी है भाई, तो वो बहुत फेमस है, ये दोनों आपको याद होना चाहिए। तो जी के याद रखिएगा, यही ऑर्डर है, गाडगिल आए, उसके बाद कस्तूरी रंगन आए। गाडगिल सबसे पहले आए तो अंदाजा नहीं था, बहुत ज़्यादा एरिया बोल गए, तो कितना बोल गए, 64% बोल गए। कस्तूरी रंगन आए तो थोड़ा कम कर दिए, बोले चलो 37 में मान जाओ, 37 में मान जाओ, तो उससे भी कोई नहीं माने। तो अगर देखें तो अभी भी हम देखें तो स्टेट्स कह रहे हैं कि नहीं नहीं, जो एरिया डिक्लेयर किया है 56,000 बहुत ज्यादा है, स्टेट की इकोनॉमी खराब हो जाएगी, इतने एरिया को आप रेस्ट्रिक्ट कर दोगे इकोनॉमिक एक्टिविटीज यहाँ पे। तो क्या हुआ, क्या चर्चा हुई है? <laughs> ओके ओके, क्या हो रहा है मुझे सुनाई नहीं दे रहा, मतलब दिख नहीं रहा। तस्वीर एजुकेशन पॉलिसी के हैं, अब शॉर्ट लगाया जाएगा। ओके ओके ओके, नहीं भाई चाय है, चाय है, नॉर्मल चाय है, तो कलर पे ना जाएं, कलर पे ना जाएं। तो नेक्स्ट है अगर आप देखें तो जिसके चर्चा में ये न्यूज़ में आया है वो जान लेते हैं, नेशनल चंबल श्वेत, national Chambal sanctuary, national Chambal sanctuary. तो अगर आप नेशनल चंबल सेंचुरी देखें तो घड़ियाल सेंचुरी है, कहां पर है? तो तीन स्टेट में डिस्ट्रीब्यूटेड है, एमपी, यूपी, राजस्थान। तो इसमें अगर हम देखें तो चंबल रिवर इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करने के लिए आपको मालूम है, तो अगर आप देखोगे तो 75% ऑफ घड़ियाल यहीं पर पाए जाते हैं। घड़ियाल का कैप्टिव ब्रीडिंग प्रोग्राम भी यहीं पर हुआ है। इसके सिवा सिर्फ घड़ियाल ही नहीं, यहाँ पर गैंजेटिक डॉल्फिन पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर टर्टल पाए जाते हैं। इसके सिवा आप देखें तो बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड पाई जाती है, आप सबको सब कुछ मालूम है। तो अगर आप देखें तो नेशनल चंबल सेंचुरी एकमात्र first and only tri state riverine protected area है, एकमात्र ऐसा प्रोटेक्टेड एरिया है जो तीन स्टेट में है और नदी में प्रोटेक्शन मिल रही है। जैसे तो घड़ियाल जान लीजिए क्या है, तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। कहां पाया जाता है? बांग्लादेश में, इंडिया में, नेपाल में। कहां कहां पे? तो Girwa river Katarni Ghat wild life sanctuary के पास, जिम कॉर्बेट के पास रामगंगा रिवर। ये नदियां इंपॉर्टेंट हैं विथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, याद रखिएगा। गिरवा कतरनी घाट के पास, कतरनी घाट कहां है जल्दी से बताइए, कतरनी घाट कहां है? रामगंगा जिम कॉर्बेट के पास बहती है, पूछा हुआ सवाल है। फिर देखो सोन रिवर और महानदी, ये भी यहां पर आपको घड़ियाल मिलेंगे। थ्रेट्स क्या है ये मालूम होना चाहिए, मालूम होने बोलने वाले थे। <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है, जल्दी से बताइए मुझे कतरनी घाट कहाँ है, कतरनी घाट कहाँ है? तो थ्रेट्स अगर आप देखें तो क्या है भाई थ्रेट्स? थ्रेट्स अगर आप देखें तो habitat destruction due to dam. अगर डैम बन जाएगा तो बेचारे लिमिटेड रीजन में ही मूव करते हैं, पानी नदी की पूरी फ्लो नहीं करती, तो इस वजह से इनका एक तरीके से क्या हो गया है, फ्रैगमेंटेशन हो गया है, फ्रैगमेंटेशन हो गया है। यस, कतरनी घाट यूपी में है, यूपी में है, याद रखिएगा। तो डैम, बराजेस, इसके सिवा सैंड माइनिंग कर लोगे आप तो नदी के आसपास जो सैंड है वो निकाल लोगे तो बेचारा अंडा कहाँ देगा, तो वो भी एक प्रॉब्लम है। इसके सिवा फिशिंग नेट में बेचारा फंस जाता है। इसके सिवा कुछ लोग इसका अंडा खाने के लिए यूज कर लेते हैं, शौकीन लोग। तो ये सारा बड़ा प्रॉब्लमेटिक चीजें हैं बेचारे घड़ियाल के जीवन को लेके। तो अगर हम देखें तो कंजर्वेशन स्टेटस क्या है मालूम ही है आपको, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। डब्ल्यू पी ए में शेड्यूल वन में आता है। जून सत्रह वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे है। UPSC के इतने बुरे दिन नहीं आए कि आपसे ये सब पूछना शुरू कर दे कि वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे कब है। तो फिर अगर आप देखें तो बस इतना जान लीजिए, बाकी बेकार की बातें, तो ये तो हो गया। तो फर्स्ट डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी कहाँ बनाया गया है? तो इंडिया का पहला डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी अगर आप देखें तो गैंजेटिक डॉल्फिन्स को ऑब्जर्व करने के लिए भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में इस्टेब्लिश किया गया है, भागलपुर में, भागलपुर में बना है।
गैंजेटिक डॉल्फिन्स को ऑब्जर्व करने के लिए। तो अगर आप देखोगे कहां पर है, तो Vikramshila Gangetic dolphin sanctuary India का एकमात्र डॉल्फिन के लिए प्रोटेक्टेड एरिया है, आपको मालूम होना चाहिए विक्रमशिला कहाँ है। तो विक्रमशिला गैंजेटिक डॉल्फिन सेंचुरी। तो ऑब्जर्वेटरी क्या करती है? इको टूरिज्म करेगी। बेसिकली, बेसिकली आप जाओगे आप देखने तो सबसे पहले कहीं भी जाओ, चिल्का जाओ तो जो बोट वाला होता है ना वो यही कहता है कि अगर मैंने आपको डॉल्फिन नहीं दिखाया, इरावदी डॉल्फिन, तो पैसे मत देना। वैसे ही गोवा में भी जाओगे तो वहाँ भी जो डॉल्फिन होती है वो बोट वाले यही कहते हैं अगर नहीं दिखाए तो पैसे मत देना। तो टूरिज्म में लोग बेसिकली डॉल्फिन को ही देखने जाते हैं, डॉल्फिन उछल के कूदती है, लोगों को मज़ा आ जाता है तो वो देखने जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ भी क्या होगा, लोग इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट में आएंगे और इको टूरिज्म के बहाने आके डॉल्फिन देख के जाएंगे। बिल्कुल। <coughs> तो आईयूसीएन स्टेटस क्या है गैंजेटिक डॉल्फिन का? तो तीन प्रकार के डॉल्फिन जो आपको याद रखने हैं, कौन-कौन से हैं? गैंजेटिक डॉल्फिन है, इरावदी डॉल्फिन है, इंडस डॉल्फिन है। तीनों के तीनों रिवर डॉल्फिन हैं इंडिया में जो पाए जाते हैं। तीनों के तीनों क्या है? इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड है तीनों के तीनों। इसके सिवा आप देखोगे फ्रेश वाटर में रहते हैं, आंखों से अंधे होते हैं, खास दिखता नहीं है, और ये साफ पानी होगा तो दिखेंगे, यानी अगर ये कहीं पर दिखने शुरू हो गए मतलब पानी साफ हो गया। कहां पाया जाता है? गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना सिस्टम में, कर्णफुली सांगू रिवर, म्यांमार बांग्लादेश बॉर्डर में सांगू रिवर है, तो यहां पर पाए जाते हैं। इसके सिवा आप देखोगे तो <clears throat> नेपाल इंडिया बांग्लादेश वाले रीजन में पाए जाते हैं ये। तो अगर आप देखें तो याद रखिएगा इंडिया बांग्लादेश नेपाल वाले रीजन में ये आपको देखने मिलेंगे। इसके सिवा आप अगर देखें तो इंडिया में कहाँ पाए जाते हैं तो सात स्टेट याद रखिएगा, असम, यूपी, एमपी, राजस्थान, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, इतने रीजन्स में पाए जाते हैं। Yes, they are bio indicator species. इसके सिवा आप देखोगे डॉल्फिन को मेजर थ्रेट क्या है? पॉल्यूशन। डैम बना दोगे, बराजेस बना दोगे, सैंड माइनिंग करोगे, नेट में फंस जाएगा, तो वो सब जो घड़ियाल को प्रॉब्लम कर रहा था वही सब इनको भी प्रॉब्लम करेगा, इनको भी करेगा। तो गैंजेटिक डॉल्फिन अगर आप देखो तो, अ, 21 स्पीशीज हैं जो कि आइडेंटिफाइड हैं किसके अंदर, 21 नहीं, अब तो इसकी मात्रा बढ़ गई है, ये भी 23 हो गई है। अगर आपको याद हो तो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम हमने डिस्कस किया था, development of wild life habitat, तो वो वाले स्कीम के अंदर इनको भी प्रोटेक्ट किया जाता है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीशीज के नाम पे जिनको प्रोटेक्ट किया जा रहा है, भले वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड ना हो, वल्नरेबल हो, कोई थ्रेटेंड है, उनको भी किया जा रहा है, तो वही स्पीशीज में प्रोटेक्ट किया जाता है, खास इंपॉर्टेंट नहीं है।
ठीक है, तो plastics, yes yes yes, plastics भी। तो ये आपको कॉमन सेंस, कॉमन सेंस है ना, जब भी ऐसा हो कॉमन सेंस यूज करके मार दीजिए, तो ये आपको याद रखना है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट अगर हम देखें तो बाकी के डॉल्फिन कौन से हैं? इंडस रिवर डॉल्फिन है, इंडेंजर्ड है। इंडिया में कहाँ पाया जाता है? मेजरली पाकिस्तान में, इंडिया में बस ब्यास में, ब्यास में, ब्यास रिवर के पास। इसके सिवा इंडिया में पंजाब में बस ब्यास रिवर पे, तो मडी रिवर में रहता है, ये भी बेचारा लगभग अंधा ही होता है। इसके सिवा आप देखो तो डॉल्फिन क्या है? स्टेट एक्वेटिक एनिमल है पंजाब का, आईयूसीएन स्टेटस ये भी इंडेंजर्ड है। वैसे ही आप देखोगे चिल्का में कौन सा है? इरावदी डॉल्फिन है, आईयूसीएन स्टेटस क्या है? इंडेंजर्ड है। तो कहाँ पाया जाता है? तो चिल्का लेक के आसपास पाया जाता है और गंगा नदी के किनारे भी माउथ में पाया जाता है, सुंदरबंस में। इसके सिवा आप देखोगे तो साउथ ईस्ट एशिया के मिकोंग रिवर में भी पाया जाता है, इरावदी नदी के अलावा इरावदी में भी, मिकोंग में भी पाया जाता है। इसके सिवा समुद्री इलाकों में जो पाया जाने वाला डॉल्फिन है वो है इंडियन ओशन। नाम से ही पता चल गया आपको समुद्री इलाके का, समुद्री डॉल्फिन है, फ्रेश वाटर डॉल्फिन नहीं है। तो इंडियन ओशन हम्प बैक डॉल्फिन, हाँ जो अंधे होते हैं उनका दिमाग सर तेज होता है, यस यस वेरी ट्रू। तो क्योंकि उनको दिमाग से ही ये प्रोसेस करना है, तो उनका जो ब्रेन होता है यहीं से वो सोनार रिलीज करते हैं, साउंड वेव्स जो आ रहे हैं वापस टकरा के, वो यही ब्रेन प्रोसेस करने वाला है, तो इसीलिए काफी दिमाग से तेज होते हैं ये लोग। तो अगर आप देखोगे तो ये शैलो पानी में पाया जाता है इंडियन ओशन हम्पबैक डॉल्फिन। ये क्या है? ये भी इंडेंजर्ड है और पानी के शोर वाले इलाके में पाया जाता है। इसके सिवा साउथ अफ्रीका में, ईस्ट अफ्रीका में, मिडल ईस्ट में और इंडिया के वेस्ट कोस्ट में पाया जाता है इंडियन ओशन हम्पबैक डॉल्फिन। तो आइए कुछ इंपॉर्टेंट कंजर्वेशन नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको मालूम होना चाहिए जो न्यूज में चल रहे हैं। तो सबसे पहले जानिए डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क क्यों न्यूज में है। ऑयल इंडिया ने कहा है यहां पर हम तो भैया ड्रिलिंग करेंगे, तेल निकालेंगे, ओआईएल। तो पार्क कहां पर है? तो आप देखेंगे तो यहां पर जो नदियां हैं, लोहित है, ब्रह्मपुत्र है और साथ में एक डिब्रू नाम की छोटी सी नदी है, डिब्रू साइखोवा, डिब्रूगढ़ है ना, डिब्रूगढ़ एक जगह भी है। तो कौन सी नदी है? डिब्रू नाम की छोटी सी नदी है। तो कौन सी नदी है असम में बेसिकली? लोहित, ब्रह्मपुत्र और डिब्रू नदी, ये तीन नदियां मिलके असम में डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क बनाती हैं। ये बहुत फेमस है अपने सैलिक्स स्वैम्प फॉरेस्ट के लिए। इस प्रकार का जो फॉरेस्ट है इसी को कहते हैं सैलिक्स, सैलिक्स स्वैम्प फॉरेस्ट। तो बहुत फेमस है ये। तो जाहिर सी बात है इस प्रकार का फॉरेस्ट है तो बर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एरिया होगा, तो important bird and biodiversity area भी है।
रट लिया था, बहुत बढ़िया। तो अगर आप जंगल देखें यहाँ पे तो सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट है, डेसिडुअस फॉरेस्ट है और वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट है। जानवर जरूर जानिएगा, टाइगर पाया जाता है, एलिफेंट पाया जाता है, लेपर्ड पाया जाता है, गैंजेटिक डॉल्फिन भी पाई जाती है, स्लो लोरिस भी पाया जाता है। स्मॉल इंडियन सीवेट को क्यों छोड़ दें, जान लीजिए, जान लीजिए। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट है Jim Corbett national park, Ramganga नदी है उस पर चलती है, तो नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में उत्तराखंड में है। 1936 में इसको हेली नेशनल पार्क के नाम से बनाया गया था। इंडिया का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है जिम कॉर्बेट। आप अगर देखें तो यहीं पर प्रोजेक्ट टाइगर भी लॉन्च हुई थी 1973 में। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर तेराई वाला रीजन है, तो मार्शी डिप्रेशंस भी मिलेंगे, रिवराइन बेल्ट भी मिलेंगे, ग्रासलैंड भी मिलेंगे, लार्ज लेक भी मिलेंगे। क्यों न्यूज में है जिम कॉर्बेट? गेस कीजिए, एक फेवरेट डायलॉग आएगा मेरा फिर। कौन? मेरे दो फेवरेट व्यक्ति वहीं पर इस वक्त कुछ दिनों पहले पाए गए थे जिम कॉर्बेट में। कौन थे वो? कोई गेस करेगा? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में किनको देखा गया? एक तो वहां टाइगर है, कहा जाता है टाइगर और लायन कभी एक साथ नहीं रहते <laughs> लेकिन thanks to Nat Geo Discovery, Discovery, हाँ, गुजरात नो सिन और टाइगर दोनों एक साथ नहीं, कोई लाल, लाल मुंह, लाल मुंह, अरे वाह मोदी जी वाह गए थे वहां, याद नहीं क्या आपको? <laughs> नहीं भाई, गुजरात के लायन है हमारे, वो ऐसे थोड़े ही, ऐसे कैसे हैं, गिर के लायन है वो, हमारे लायन है मोदी जी। तो वो गए थे कहाँ पर? हाँ, तो वो जिम कॉर्बेट में रिसेंटली मैन वर्सेस वाइल्ड की शूटिंग के लिए गए थे ना, तो तब से ये काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है। <laughs> करण अर्जुन पाए गए थे। तो हाँ, तो वहाँ पर अगर आप देखें तो अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, तो इसीलिए मैन वर्सेस वाइल्ड की शूटिंग यहीं पर हुई थी। हाँ, तो मोदी जी गए थे यहाँ पर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में, तो न्यूज़ में है तो ज़रूर याद रखिएगा। इंडिया का पहला नेशनल पार्क था, ओल्डेस्ट भी नेशनल पार्क यही था। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत भी यहीं से हुई है। चलिए चलिए चलिए, तो नेक्स्ट देखते हैं Nanda Devi national park. Nanda Devi national park आप अगर देखें तो नंदा देवी, श्वेता जी आप तो नंदा देवी भी घूमी होंगी मुझे लगता है। तो आप अगर नंदा देवी, नंदा देवी अगर आप देखें तो नंदा देवी क्या है, एक पहाड़ है हिमालयाज में, पीक है 7800 मीटर पे। तो वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो valley of flowers national park है यहीं पर, और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है यूनेस्को का। ये देखो तो एक UNESCO world network of biosphere reserves में भी आता है, तो बायोस्फीयर रिजर्व भी है। और आपको जो यहाँ पर याद रखना है ये कौन सी नदी है, तो ये नदी है ऋषि गंगा, ये याद रखिएगा, ऋषि गंगा। तो यहाँ पे जो डाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी है, जो प्रकार के जानवर हैं वो है Asiatic black bear, snow leopard, brown bear, blue sheep, ये सारे जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं। वैली ऑफ फ्लावर्स देखिए, क्या बात है। तो वैली ऑफ फ्लावर्स मुझे देखना था, मैं कभी देख नहीं पाया, लेकिन मेरा प्लान थोड़े से मिस हो गया था, तो बस अब फोटो ही में ही देखा है मैंने, तो करेंगे कभी, करेंगे करेंगे। चलिए नेक्स्ट इज पाक्के टाइगर रिजर्व, बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज में है। तो कहाँ पर है पाखे? इसी का दूसरा नाम है पखुई, पखुई भी इसी को बोलते हैं। तो कहाँ पर है ये? तो ये आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में है। तो यहां पर एक स्पेशल प्रकार का सांप पाया गया है। क्या नाम है सांप का? एक नया स्पीशीज है सांप का, यहीं पर डिस्कवर हुआ है, सलाजार स्लिथरीन, ये नाम है सांप का। कौन सा प्रकार का सांप है? वाइपर फैमिली का है। वाइपर फैमिली क्या होता है आप देखें तो रसल्स वाइपर, तो आपने देखा होगा अजगर जैसा होता है सांप, लेकिन इतना सही होता है, अजगर जैसा दिखता है। बहुत बार लोगों को लगता है कि ये अजगर का बच्चा है और लोग इसको हाथ में उठा लेते हैं, रसल्स वाइपर को। हाँ, रसल वाइपर्स, तो उसको अजगर का बच्चा समझ के हाथ में उठा लेते हैं और वो भयानक पॉइजनस होता है, जहां काट लेता है वो हाथ वहीं से गलना शुरू हो जाता है और विद इन आवर्स आदमी मर जाते हैं। तो बड़ा ही वेनमस है, बच गया, ठीक है। तो ये बड़ा ही वेनमस है, सांप देख के मेरे हाथ पैर में न जाने क्या हो गया, ठीक है ठीक है। तो ये बड़ा ही वेनमस है, बहुत पॉइजनस है। तो इसी का एक भाई बंधु पाया गया है, एक नया प्रकार का वाइपर फैमिली का सांप है, सलाजार स्लिदरीन। कहाँ पाया गया है? पक्के टाइगर रिजर्व में। किशोर आपने हाथ लगाया है? वो तो पॉइजनस होता है भाई, ऐसा कैसे? अजगर को या उसको वेनम वाला ये वाइपर को? बाप रे। <laughs> जो आवाज करते हैं, आवाज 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 आवाज, वो जो रैटल स्नेक होता है वो इंडिया में नहीं मिलता। हाँ हाँ हाँ, र-, रसल वाइपर भी आवाज करते हैं, हाँ हाँ हाँ, वाइपर भी आवाज करते हैं। वाइपर को कैसे छू लिया आपने? डर मतलब काटने का टेंशन नहीं था, ऐसा कैसे? ओके, मुझे बिच्छू ने काटा है <laughs> लेकिन सांप वांप मैंने छुआ नहीं है कभी। हम्म, ठीक है ठीक है। तो अगर आप देखें तो पक्के टाइगर रिजर्व पखुई में पाए जाते हैं, अरुणाचल प्रदेश में, ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट याद रखिएगा वहां पर है। तो ये अगर आप देखें तो ईस्टर्न हिमालय बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में भी आता है और इसी को पखुई टाइगर रिजर्व को इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2016 में मिला था। क्यों? क्योंकि हॉर्नबिल को इन लोगों ने कंजर्व किया था, कंजर्व किया था, बचाया था। तो इसीलिए हॉर्नबिल कैसे कंजर्व किया? तो हॉर्नबिल नेस्ट एडॉप्शन प्रोग्राम किया था, अपने काम का नहीं है, बस इतना जान लीजिए। सपेरे ने पकड़ रखा होगा, हो सकता है ये।
<laughs> ओके ओके, नशा करा के रखते हैं सपेरा, वो वाला क्या? ओके ओके ओके, नहीं नहीं नहीं, ज़रूर किशोर जी कह रहे हैं तो कुछ तो कारण होगा। मुझे लगता है जंगली पकड़ा है इन्होंने वाइपर, ऐसे थोड़े ही, वो वाला नहीं। ठीक है ठीक है ठीक है, तो अभी बता देंगे वो। तो चलिए नेक्स्ट जानिए, ताडोबा अंधेरी, ताडोबा अंधारी, ताडोबा अंधारी कहाँ पर है भाई? तो महाराष्ट्र के चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में है ताडोबा अंधारी। तो ताडोबा अंधारी बहुत इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र का ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। कहां पर है चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट? तो ये तेलंगाना के पास वाला इलाका है, वहां पे आप देखोगे तो चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट है। सरफरोश अगर आपने देखी है तो जो स्टार्टिंग का सीन होता है ना, तो जो जहां पर हो नक्सल वाला इलाका दिखाया जाता है, वही था चंद्रपुर। चंद्रपुर तो चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में है। तो महाराष्ट्र का oldest and largest national park है यहाँ पे। तो आप अगर देखोगे तो southern tropical dry deciduous teak के जंगल यहाँ पर दिखेंगे आपको। एक टाइगर हैबिटेट है, अंधारी नदी है, और टाइगर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम से ही पता चल रहा है, लेपर्ड भी मिलेगा, स्लॉथ बेयर ठीक है नहीं याद रहे चलेगा, लेकिन टाइगर है यहाँ पे, ये जरूर जानिएगा। Next is Dihing, Dihing Patkai elephant reserve. तो ये कहां पर है भाई? तो याद रखिएगा ये असम में है, असम में है। तो अगर आप देखें दिहिंग, तो दिहिंग पटकाई वाला रिजर्व अगर आप देखें तो रिसेंटली न्यूज में है। क्यों? क्योंकि national board for wild life ने कह दिया है कि कोल माइनिंग कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दिहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व है, कहां पर है? तो ये जयपुर छोड़ो उसको, बस इतना जानो आप, असम में है, असम में है। तो ये एक डेसिडुअस रेन फॉरेस्ट है और बहुत ही घना जंगल है असम में। तो इसके सिवा आप देखें यहाँ पे दिहिंग नदी फ्लो करती है। दिहिंग अभी याद है रिसेंटली न्यूज में थी, बूढ़ी दिहिंग, दिहिंग ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी थी दिहिंग नदी, जिसमें आग भी लगी थी, याद आ रहा है कुछ, बूढ़ी दिहिंग। तो दिहिंग नदी वही है। तो ये, ये दिहिंग नदी फ्लो करती है। और ये यहाँ पे देखो तो यहाँ पर पटकाई बुम, पटकाई बुम पहाड़ भी है यहाँ पर, पटकाई बुम है ना, डाफला, मिरी, एबोर, मिशमी, और ये क्या है, पटकाई बुम। तो इसीलिए अगर आप दिहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व देखो तो एक तरफ दिहिंग नदी चलती है, दूसरे तरफ कौन सा पहाड़ है, पटकाई बुम पहाड़ है।
ओके, रसल वाइपर के छह छोटे बच्चे निकले थे, ये बात वही मुझे लग रहा था। किशोर कह रहे हैं तो बात में दम होगी। क्या क्या किशोर आप पे एलिगेशंस लग गए कि आपको सपेरे ने पकड़वाया था, आपने सौ रुपये दिए थे उसको छूने के, तो इसलिए आपने छुआ है, ऐसे ऐसे एलिगेशंस लगाए गए। तो एक्चुअल कहानी इन्होंने रेस्क्यू किया है, तो ये है। तो, तो अगर आप देखें तो याद रखिएगा दिहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व अगर हम देखें तो दिहिंग रिवर है, पटकाई बुम पहाड़ है, तो उस रीजन पे पाया जाता है दिहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व। तो पास में अरुणाचल प्रदेश का दियोमली एलिफेंट रिजर्व भी है। तो नेक्स्ट देखते हैं लैकोन्स, लैकोन्स, लैकोन्स। तो लैकोन्स अगर हम देखें तो सी एस आई आर का लैब है, याद है council of scientific and industrial research, ढेर सारे लैब्स हैं इनके, इनके बायोटेक्नोलॉजी से लेके नैनो टेक्नोलॉजी से लेके एनिमल साइंस से लेके हर चीज़ पर इनके लैब हैं। तो सी एस आई आर का बायोडाइवर्सिटी के लिए जो लैब है उसका नाम है LaCONES, laboratory for the conservation of endangered species. तो इसमें अगर आप देखें तो इन लोगों ने क्या किया है, भैया जानवर को बचाना है तो जानवर के अंडे संभाल के रख लिए हैं। तो क्या किया है, तो क्रायो प्रिजर्वेशन किया है, बिल्कुल ठंडे जैसे जैसे आ, तो क्रायो प्रिजर्वेशन किया है, बिल्कुल ठंडे फ्रिज में क्या करोगे, जानवर के मेल और फीमेल के सीमेन और ऊसाइट्स या ओवरी एग सेल होते हैं उनको बचा के कंजर्व करके रखना है, और इस प्रकार से कोई जानवर खत्म भी होने लगे तो उसे सक्सेसफुली टेस्ट ट्यूब बेबी की तरह रिप्रोड्यूस करवा देना और जंगल में छोड़ देना। तो इन लोगों ने इसी प्रकार से सक्सेसफुली रिप्रोड्यूस भी किया, किसको, ब्लैक बक को, स्पॉटेड डियर को, निकोबार पिजन को। तो इनका यही काम है। क्या काम है भाई, इंडेंजर्ड स्पीशीज का कंजर्वेशन करना है। क्या करो, क्रायो प्रिजर्वेशन करो, क्रायो प्रिजर्वेशन लिक्विड नाइट्रोजन में, ओके ठंडा तो होता है, okay liquid nitrogen 96 degrees, minus 96 degrees, okay that's nice, that's nice. तो इस टेम्परेचर पे रखोगे तो आ, मेल और फीमेल दोनों के जो एग सेल्स हैं उनको बचा के रखना है। तो इसी में अगर आप देखें तो इनका एक जेनेटिक रिसोर्स बैंक भी है इनके पास इंडियन वाइल्ड एनिमल्स का। तो इसमें क्या है, जेनेटिक रिसोर्सेज फ्रॉम 23 स्पीशीज को इन लोगों ने बचा के रख लिया है, सो that कल को वो जानवर एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड भी हो जाए तो ये लोग क्या करेंगे, आर्टिफिशियली रिप्रोड्यूस करवा के उसको वापस जंगल में ला सकते हैं। यूपी गवर्नमेंट ने क्या किया है भाई, रिसेंटली 800 किलोमीटर का एक हर्बल रोड बनाया है। क्या किया है, रोड का स्ट्रेच है, दोनों साइड बस और बस मेडिसिनल और हर्बल ट्रीज लगाए जाएंगे, ऐसा फरमान आ गया है। तो क्या लगाया जाएगा, पीपल लगाएंगे, नीम लगाएंगे, सहजान लगाएंगे, सहजन, सहजन रे, सहजन, सहजन, सहजन यानी ड्रमस्टिक्स, सहजन, सहजन खाने वाला होता है ना, ड्रम स्टिक्स होता है, तो सहजन लगाएंगे। साथ साथ आप देखो तो ब्राह्मी, अश्वगंधा, जट्रोफा, इन सारी चीज़ों को लगाया जाएगा सो that दवाई बनाने के लिए रॉ मटेरियल आयुर्वेदिक दवाइयाँ बना सके और दूसरे तरफ लैंड इरोजन से भी बच सके। तो ये इनिशिएटिव है हर्बल रोड। तो कंफ्यूज मत हो जाइएगा, टेस्टी लगता है सहजन, तो शायद मेरे घर पे बनाना नहीं आता फिर <laughs> मैं यही समझूंगा, क्योंकि मुझे तो आज तक पसंद नहीं आया सहजन, मजबूरी में ही खाना पड़ा है। कहते हैं सेहत के लिए अच्छा है, खा लो। तो <clears throat> नेक्स्ट देखिए अर्थ डे। तो अप्रैल 22 को मनाया जाता है अर्थ डे Environment प्रोटेक्शन के लिए। इसका 50वीं सालगिरह हुई है 2020 में। तो 2020 का थीम क्या था? Climate action. तो क्यों अर्थ डे मनाया जाता है? मनाया जाता है क्योंकि 1972 में अप्रैल 22 1972 को लोग आके काफी ज्यादा हंगामा हड़कंप मचाए थे कि अ, 1969 में लोग आके हड़कंप मचाए थे, हंगामा किए थे अमेरिका में कि हमें अपना Environment प्रोटेक्ट करना है, Environment को इग्नोर किया जा रहा है। तो उसके बाद अमेरिका में पहली बार एनवायरमेंटल प्रोटेस्ट हुआ था। तो उसी को यादगारी के तरीके से हर साल अप्रैल 22 को मनाना शुरू हो गया वर्ल्ड अर्थ डे। क्या इंपॉर्टेंट है? बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ये कहानी जरूर जान लीजिए कैसे बना। तो पहली बार एनवायरमेंटल प्रोटेस्ट हुई थी, वर्ल्ड Environment डे उसी के यादगारी में मनाया जाता है। Next is world water day, 22 मार्च को मनाया जाता है। इस बार का फोकस क्या है, क्या पर्पस होता है वर्ल्ड वाटर डे? पानी बचाओ, फ्रेश वाटर बचाओ। समुद्र का पानी बचा के क्या करोगे? साफ पानी बचाओ, सम नदी का पानी बचाओ, मीठा पानी बचाओ जो पीने के काम आएगा। तो इस ईयर का थीम क्या है? Water and climate change, water and climate change. Earth hour 2020, earth hour कौन मनाती है? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ मनवाती है। यही सवाल आ चुका है UPSC प्रीलिम्स में। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ अर्थ आवर मनवाती है। क्या पर्पस होता है? हर कंट्री के हर घर को कहा जाता है 8:30 से 9:30 बत्तियां बुझा दो। क्यों? Non essential electric lights turn off कर दें, सो that, सो that आप एक प्रोटेस्ट कर सकें, एक कि चलो मैं इन Environment के लिए कुछ सोचता हूं, मैं कुछ करना चाहता हूं। तो एक सॉलिडारिटी मूवमेंट है कि दुनिया एक साथ है Environment को लेके। तो बस शोशेबाजी किया जाता है, एसी चला के घर में बैठ जाओ, लाइट जरूर ऑफ कर देना। तो W W world wild life fund for nature मनवाती है, ये आपको याद रखना है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ करवाती है। तो इसी को कहते हैं ग्लोबल ग्रास रूट मूवमेंट, यानी आदमी आदमी पार्टिसिपेट कर रहा है और दुनिया में साउथ अमेरिका से लेके आप देखोगे इंडिया तक, अफ्रीका तक, यूरोप तक हर कोई पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो इसीलिए ये ग्लोबल मूवमेंट है, ग्रास रूट मूवमेंट है, क्योंकि आपके मेरे जैसे लोग पार्टिसिपेट करते हैं।
ठीक है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ क्या है? एक एनजीओ है, एक एनजीओ है, है ना। मोदी जी ने बोला था दिए लगाओ सब लाइट्स बंद करके, यही कुछ दिमाग होगा इसके पीछे, शायद कुछ होगा वैसा ही। तो चलिए नेक्स्ट है UN world water development report 2020। तो UN world water development report किसने पब्लिश किया है? तो याद रखिएगा यूनेस्को ने पब्लिश किया है, यूनेस्को ने पब्लिश किया है। किसके बिहाफ पर? यूएन वाटर। तो ये लाइन याद रखिएगा, UN world water development report कौन पब्लिश करती है? यूनेस्को करती है। किसके बिहाफ पे करती है? यूएन वाटर के बिहाफ पे करती है। बाकी सब बस कहानी है, तो सुन लीजिए कहानी। तो UNESCO world water assessment programme है जिसका काम है यूएन के वाटर से रिलेटेड 31 मेंबर्स हैं, यूएन वाटर के 31 मेंबर्स हैं और पार्टनर्स हैं। तो यूएन वाटर एक उसकी खुद की पानी के लिए एजेंसी है, तो उसके 31 मेंबर्स हैं, पार्टनर्स हैं, तो उन सब सब के साथ मिलके एक UNESCO world water assessment programme है। यूनेस्को का वर्ल्ड वाटर असेसमेंट प्रोग्राम है जो यूएन वाटर के साथ कोऑर्डिनेट करती है, बैठ के बातचीत करती है, और फिर आप देखोगे तो world water development report publish की जाती है, पब्लिश की जाती है। तो इस बार का पर्पस क्या था, टाइटल क्या है? Same, water and climate change. आपको क्या याद रखना है, किसने पब्लिश किया ये रिपोर्ट? यूनेस्को ने। किसके बिहाफ पे? यूएन वाटर पे। बाकी कॉमन सेंस है, क्लाइमेट चेंज हो रही है, पानी की अवेलेबिलिटी कम हो रही है, पानी की क्वालिटी खराब हो रही है, क्वांटिटी कम हो रही है। ये मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल वाटर यूज अगर आप देखो तो 6 गुना बढ़ चुका है पिछले 100 सालों में, और हर साल 1% के रेट से बढ़ रहा है, इंक्रीज कर रहा है। यूएन वाटर अभी कहा मैंने, यूएन वाटर क्या है? तो यूएन की जितनी भी काम हो रही है, जितनी यूएन के अलग अलग एजेंसीज हैं, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसमें डब्ल्यू एच ओ है, एफ ए ओ है, सब में कहीं ना कहीं वाटर का रोल है। तो इन सभी के वाटर के रोल को कोऑर्डिनेट करने का काम कौन करती है? यूएन वाटर करती है। तो it coordinates the efforts of UN entities and international organisations working on water and sanitation issues. तो ये पर्पस है। मेंबर्स कौन है, पार्टनर्स कौन है, हमारे काम के नहीं है। चलिए आज का आखिरी टॉपिक है, आज का आखिरी टॉपिक है ग्रेस। ग्रेस तो कल ही करते हैं इसको भी, कल ही करते हैं इसको भी, थोड़ा टाइम लगेगा, कल ही करते हैं, ठीक है। तो यहीं पर रोकते हैं, यहीं पर रोकते हैं। एंड कल कोशिश रहेगी तीन घंटे का मैराथन हो जाए, तो बहुत लंबा खिंच रहा है, मैं चाहता हूँ अभी जल्दी से ख़त्म हो एंड कल परसों में हम ख़त्म कर दें। तो कोशिश रहेगी कल तीन साढ़े तीन घंटे का मैराथन हो जाए और कल के बाद परसों भी कुछ उतना ही लंबा मैराथन रख लें, तो जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे। अब देखें आप, ऐसे ही फैक्चुअल ज्ञान है, कंसेप्ट्स बचे नहीं हैं। मेरा पर्पस इन क्लासेस का यही है कि मैं आपको वो की पॉइंट जो याद करना है वो बता दूं और इसमें आइडेंटिफाई करवा दूं क्या गैस है क्या सही है, जो आपको याद रखना है जिसमें सवाल बनेंगे। तो इस तरीके से, इस अप्रोच से हम कवर कर लेंगे। तो अब ज़्यादा कुछ है नहीं, ऐसा ही है। एंड थोड़ी बहुत चीज़ें ज्योग्राफी की भी आएंगी इसमें, इन न्यूज़ क्या है, एंड डिजास्टर मैनेजमेंट लास्ट में देखेंगे इन न्यूज़ क्या है, क्योंकि मेजरली उससे क्वेश्चन आएगा तो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू में आने वाला है। फॉरेन कंट्री में भी UPSC जैसा कोई एग्जाम होता है क्या जिसमें अपने इंडिया का सिलेबस आता है? नहीं, फॉरेन कंट्री क्यों? <laughs> मुझे तो न-, बांग्लादेश पब्लिक सर्विस कमीशन है वैसे, वो बांग्लादेश भी वो लोग, उनके भी अपने डेडिकेटेड एजेंसीज हैं जो बांग्लादेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लोग होते हैं, मुझे इतना मालूम है। एंड पाकिस्तान में भी होते हैं, उनकी भी ब्यूरोक्रेसी है, तो एग्ज़ाम तो ज़रूर होता होगा। <laughs> ठीक है, ठीक है, ठीक है। मुझे भी किशोर, मुझे भी एनी डे, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है आप लोगों से मिलके बातचीत करके। तो ठीक है, तो यहीं पर रोकते हैं। तो जब भी unacademy पर आए, कोड है KC10, वो यूज़ करें, तो आपको तो बाकी मालूम ही है। एंड जो भी डाउट हो प्लीज़ पूछें मुझसे, हमेशा अवेलेबल रहेंगे। यस यस यस, ये फैक्चुअल टॉपिक्स हैं, तो टू बी फ्रैंक मुझे भी कोई बहुत वैसा नहीं लगता, इसलिए कोशिश रहती है जल्दी जल्दी मैं आपको इन टॉपिक्स के थ्रू यही मदद करूं कि मैं आपको आइडेंटिफाई करवा दूं कि क्या याद करें और क्या गैस है जिसे नहीं याद रखना। तो यही अप्रोच रहेगा इन टॉपिक्स में। तो आई गेस यही बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ टाइम होगा कि अगर हम आइडेंटिफाई कर लें कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है, है ना, तो वही अप्रोच से पढ़ेंगे। ठीक है, thank you so much, thank you so much, thank you so much, take care. And कल सेम टाइम तीन से छः मैराथन रखेंगे एंड इसको अच्छे से कवर करने की कोशिश रहेगी। Thank you so much, thank you so much, take care, bye bye.